पर्दा खुला और जड़ों की नौटंकी शुरू। हाँ, so hello my dear students, very good morning to all of you. मैं शशिकांत शर्मा आपका अपना s.k. sir neet vision के इस बेहतरीन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। और बच्चों, very happy new year to all of you. आप और आपके परिवारजन सारे स्वस्थ रहें, मस्त रहें, आप निरंतर ऊंचाइयों को छुओ, ठीक है ना। और आपके सारे सपने, डॉक्टर बनने का जो सपना है वो इसी वर्ष पूरा हो। इन्हीं हार्दिक शुभकामनाओं के साथ मैं आज का ये video lecture स्टार्ट करता हूं। और बच्चों, पिछले video lecture में पहला हमने morphology की शुरुआत दे दी थी और फर्स्ट video lecture में हमने डिस्कस कर लिया था root, उसके टाइप्स और regions of root, मतलब मूल के क्षेत्र और उसके प्रकार देख लिए थे। मूसला मूल तंत्र देखा था, रेशेदार मूल तंत्र देखा था, ठीक है ना, अपस्थानिक मूल देखी थी। अब उन्हीं सारी की सारी जड़ों के रूपांतरण हम देखेंगे। वो वास्तव में जैसे यहाँ पे देख रहे हो ना, पर्दा खुलते ही जड़ की नौटंकी शुरू हो रही है। डू यू नो नौटंकी? हाँ, ड्रामेबाजी क्या कर रहा है गाजर, देखो ड्रामेबाजी कर रहा है, है ना। तो ये वास्तव में ये नौटंकी का मामला क्या है उसको रिलेट करते हैं अपन, कॉन्सेप्ट में अप्लाई करते हैं उसको, ठीक है ना। इस नौटंकी से सीधा सीधा मतलब है कि जड़ों का एक्चुअल में वास्तविक काम क्या होता है, जड़ों का वास्तविक काम जो होता है, जड़ों का जो प्रमुख काम होता है जड़ों का, है ना, वो होता है जल और खनिज लवणों का अवशोषण करती है मृदा से, ठीक है ना बात, और पौधे को पहुंचा रही है, यही काम होता है ना। लेकिन अनेक कई सारे पौधों की जड़ें जो होती हैं वो इस मुख्य काम के अलावा दूसरे कोई काम करने के लिए क्या करती हैं, अपने आकार आकृति संरचना में क्या कर लेती हैं, परिवर्तन कर लेती हैं। बच्चों बस इन्हीं परिवर्तनों को नाम दे देते हैं अपन रूपांतरण, मॉडिफिकेशंस, ठीक है ना। तो आज का ये बेहतरीन सा जो video lecture है वो है Modifications Of Root, मूल के रूपांतरण, जड़ों के रूपांतरण, ठीक है ना। तो ये जैसे नौटंकी कर रही है, ये भी एक रूपांतरित जड़ ही है, ठीक है ना। गाजर का भांगड़ा जो आप देख रहे हो मस्त वाला, ठीक है ना, रूपांतरित जड़ का ही है। तो ये स्टार्ट करते हैं आज का ये बेहतरीन सेशन, शानदार वाली स्लाइड्स, ठीक है ना। टेक्नोलॉजी और एजुकेशन का एक अद्वितीय संगम देखने को मिलेगा आपको neet vision के इस प्लेटफॉर्म पे, ठीक है ना। सारे सब्जेक्ट्स में दमदारी से अपन खूब मेहनत कर रहे हैं, तो जुड़िए आप, है ना, और ऐप को डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से। तो शुरुआत करते हैं आज का ये बेहतरीन सा सेशन, ठीक है ना बच्चों। ये देखिए मूल के रूपांतरण, और मूल के रूपांतरण में अपन ने दो तरह की जड़ें मेनली पढ़ी हैं, ठीक है ना। एक Tap root पढ़ी है और एक fibrous root पढ़ी है। लेकिन जड़ें वास्तव में ऐसे ही बता सकते हैं कि एक Tap root होती है और एक Tap root मतलब मूसला मूल होती है एक तो, ठीक है ना, जो सत्य जड़ होती है, और दूसरी होती है अपस्थानिक जड़। अब जो रेशेदार जो जड़ पड़ी है ना अपन ने, वो अपस्थानिक का ही रूप है एक, समझ रहे हो बात को। तो ऐसे भी बोल सकते हैं कि जड़ें तीन प्रकार की होती हैं, ठीक है ना, मूसला मूल है, अपस्थानिक जड़ है और रेशेदार मूल है। लेकिन दो ही प्रकार की भी बोल सकता हूं मैं कि जड़ें दो ही प्रकार की होती हैं, ठीक है ना, एक सत्य जड़ होती है और दूसरी अपस्थानिक जड़ होती है। और अब रेशेदार जड़ जो होती है वो अपस्थानिक का ही क्या बन जाता है, भाग बन जाता है, प्रकार बन जाता है। समझ में आ गई बात, कैसे ही कर सकते हो, सही है सारे की पॉइंट, ठीक है ना बात। अब सुनो जरा, तो Tap root के भी मॉडिफिकेशंस पढ़ने हैं अपन को, और रेशेदार मूल के भी क्या पढ़ने हैं, रूपांतरण पढ़ने हैं, मॉडिफिकेशंस पढ़ने हैं। तो सबसे पहले देखो जरा रूपांतरण होते क्या हैं, उसके लिए पॉइंट बता रखा है कि कुछ पौधों में जड़ें जल व खनिज लवणों के अवशोषण के अतिरिक्त अन्य कार्यों को करने के लिए अपनी आकृति और संरचना में परिवर्तन कर रूपांतरित हो जाती हैं। समझ रहे हो बात को? कलर में कोई बढ़िया सा शानदार वाला कलर ले लूं कोई सा, ठीक है ना, कौन सा बढ़िया दिखेगा बता दो मेरे को, जल्दी से बता दो, जल्दी से बताओ। ये वाला दिखेगा है ना, तो ये वाला लेता हूँ, ग्रीन वाला कलर लेता हूँ, ठीक है ना। वैसे भी हरी हरी हरियाली ही पढ़ रहे हैं अपन शानदार वाली morphology में तो सब, ठीक है ना, प्लांट्स का वेजिटेशन का ही खेल है। अपनी प्रकृति का जो बाहरी नजारा चल रहा है, ठीक है ना, प्रकृति के जो प्लांट्स आप देख रहे हो बाहरी नजारा, वही morphology तो है यार, उसी के विचित्र विचित्र रूप देख रहे हैं। देखो क्या जबरदस्त शानदार वाला माहौल दे रखा है, जिसका एक रुपया भी चार्ज नहीं करती प्रकृति अपन ने, और अपन फर्जियों ने क्या कर रखा है, प्रकृति का सत्यानाश कर रखा है। कोरोना की जो बीमारी चल रही है उससे अब डरे सहमे घरों में छुपे बैठे हैं, एक झटका बस, ये तो एक करवट ली है प्रकृति ने, अरे समझ में, ये तो एक करवट ली है प्रकृति ने भाई, ठीक। अभी गड़बड़ और ज्यादा किया तो मतलब ये मान लो कि परमानेंट घरों में बिठा देगी, वो खुद का की व्यवस्था करना जानती है, ठीक है ना। तो सबसे पहले मूसला मूल के रूपांतरण और रेशेदार अपस्थानिक मूल के रूपांतरण, सही है ना बात। अब देखो जरा मूसला मूल के रूपांतरणों के लिए बात करें तो किस किस काम के लिए हो सकते हैं, ये वास्तव में हो सकते हैं भोजन संग्रह के लिए, ठीक है ना, ये हो सकता है श्वसन के लिए, ये हो सकता है नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए, ये हो सकता है जनन के लिए। ऐसे ही रेशेदार और या अपस्थानिक मूल के रूपांतरण भी हम देखेंगे एक एक करके, ठीक है ना। अभी इसके लिए थोड़ा सा यहाँ पे आगे बढ़ा रखी है कहानी, तो उसको देख लेते हैं जरा। जैसे भोजन संग्रह के लिए मैं बात करूं, जो सबसे पहले हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अगली स्लाइड में, वो यही है, आकृति के आधार पर भोजन संग्रह, ठीक है ना, के लिए जो मूसला मूल के रूपांतरण है वो एक तो है फ्यूजीफॉर्म तर्कुरूपी मूल, ठीक है ना, मूल ही इसका उदाहरण बनेगा। देखते हैं आगे, कॉनिकल शंक्वाकार मूल, ये वास्तव में गाजर इसका उदाहरण बनेगा, शानदार सा ये आपको फोटो लेके आया हूं मैं, ठीक है ना। नेपीफॉर्म कुंभी रूप मूल, जो चुकंदर और शलजम में होती हैं वो कुंभनुमा घड़ेनुमा होती हैं। तो एक एक करके हम इनको डिस्कस करने जा रहे हैं बच्चों, बढ़े आगे बिना किसी, ठीक है ना, झंझट के आगे बढ़ते हैं अपन। मूसला मूल के रूपांतरण में सबसे पहले किसके लिए बताया है, भोजन संग्रह के लिए, ठीक है ना। और भोजन संग्रह के लिए अपन ने बात की है सबसे पहले तर्कुरूपी जड़ें, शंक्वाकार जड़ें और कुंभी रूप जड़ें, ये तीन रूपांतरण भोजन संग्रह के लिए Tap root के हैं, मूसला मूल के हैं, ध्यान रखना। मतलब प्रमुख जड़ निकलेगी रेडिकल से और वो ही क्या कर लेगी, भोजन संग्रह करके फूल जाएगी मस्त तरीके से, ठीक है ना। इसलिए अब जब भोजन संग्रह कर रखा है जड़ों ने, तो ये जड़ें खाद्य होंगी कि नहीं होंगी, खाद्य जड़ें होंगी, ठीक है ना बात। तो ये वास्तव में जो जड़ें होती हैं, ठीक है ना, खाद्य, खाने योग्य जड़ें होती हैं, ठीक है ना, एडिबल बोलते हैं इनको, है ना, एडिबल roots हैं, एडिबल roots. मैंने पहले ही बताया था कि यार भाई कंद मूल और फल खाते हैं अपन, खाते क्या है, कंद मूल और फल, कंद भी आएगा, ठीक है ना, जो आलू है वो कंद है, ठीक है ना, और मूल जड़ है ही, फल तो खाई है, खाते ही हैं कई सारे, हालांकि कुछ फल खाने वाले नहीं होते, मैंने पहले ही बताया आपको, ठीक है ना। तो सबसे पहले बात करता हूं मैं बच्चों तर्कुरूपी जड़ों का, ठीक है ना। और तर्कुरूपी जड़ में morphology में तो पहले जानकार उदाहरण को सामने लाओ, जो भी आपने देखी है जो चीज उसको सामने लाओ, उसी से कॉन्सेप्ट निकालो, कॉन्सेप्ट्स का तो मैटर यहीं खत्म करो, ठीक है ना। जानकार एग्जाम्पल जो है, जो तर्कुरूपी, तर्कुरूप क्या होता है, तर्कु का मतलब पता है क्या होता है, तर्कु का मतलब होता है कि दोनों किनारों पर क्या होना चाहिए, मैटर सकरा होना चाहिए भाई, दोनों किनारों पर सकरा होना चाहिए, ठीक है ना। ये स्पिंडल शेप भी बोल देते हैं तर्कुरूपी, तो फ्यूजीफॉर्म रूट इसको नाम दिया जाता है। अब जैसे मूली यहाँ पे डायग्राम ये बता रखा है आपको, फोटो शानदार वाला, ठीक है ना, मस्त मस्त चल रही है ना ये, तो ये रेडिकल से निकली हुई प्राथमिक जड़ थी, ठीक है ना, जो मूसला मूल का रूप होता है। तो ये वास्तव में क्या है, मूसला मूल है, रूपांतरित मूसला मूल है ये, प्राथमिक जड़ जिसको बोल देते हैं, ठीक है ना, प्राथमिक जड़, मुख्य जड़ जो, जो रेडिकल से निकली है। और ये वास्तव में यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी सक्रिय है, बीच में काफी मोटी हो जाती है और बाद में वापस कैसी हो जाती है, सक्रिय हो जाती है, समझ रहे हो बात को। तो ये होता है तर्कु रूप, ठीक है ना, स्पिंडल शेप कंडीशन या फ्यूजीफॉर्म रूट इसको नाम दिया जाता है बच्चों, ठीक है ना। और बाद में इस इसके ऊपर दूसरे व्हाइट व्हाइट छोटे छोटे से रेशे नुमा फाइबर से निकल, ये रेशे से निकलते हैं ना, ये वास्तव में द्वितीयक और तृतीयक जड़ें होती हैं, वो भी विकसित होती हैं इनमें, आ रहा है समझ में। तो ये वास्तव में पूरा की पूरा मूसला मूल रूपांतरित हो गई, जो तर्कु रूप के मतलब तर्कु आकृति का, आकृति के आधार पर है, समझ रहे हो। तो आधार जो लिया है बांटने का, ये वास्तव में क्या ले लिया है, आकृति ले लिया है, समझ लो आप, ठीक है ना, आकृति के आधार पर बांटी गई है, ठीक है। काम यह है, हाइपोकोटाइल रीजन जो इसका देख रहे हैं, मतलब हाइपोकोटाइल वाला रीजन होता है कोटलिडन के जस्ट नीचे, ठीक है ना बात, और वहां पे भोजन संग्रह होगा, इसके अलावा पूरी जड़ में भोजन संग्रह चल ही रहा है, ठीक है। और बच्चों ऐसी जड़ों में, इन सारी की सारी जड़ों में अपन को एक पॉइंट देखने को मिलेगा जो कॉमन है। क्या कॉमन पॉइंट है कि रेडिकल से प्रमुख प्राथमिक जड़ निकली, भोजन संग्रह किया, फूल गई, इसलिए खाद्य बन गई। कोई समस्या, सब में ऐसा ही चलेगा मामला। और इनकी शुरुआत में जो पत्तियां होती है ना, वास्तव में वो पत्तियां डायरेक्ट कहां से निकलती हैं, इसी पार्ट से निकलती हैं। ऐसा लगता है कि सीधे रेडिकल ने पत्तियां भी डेवलप कर ली हो, ठीक है ना, रूट से ही डायरेक्ट पत्तियां निकल रही हो, ऐसा प्रतीत होता है, नहीं होता, ठीक है ना। तो इसलिए इन ये जो पत्तियां आप देख पा रहे हो, इन पत्तियों को नाम दिया जाता है बच्चों मूलज पत्तियां, मूल से मूल, मूलज, ठीक है ना।
अगर इसका संधि विच्छेद करें, ठीक है ना, तो मूल प्लस उज, उज मतलब होता है उद्भव। <laughs> आ रहा समझ में? ये देखो हिंदी पढ़ लो जरा, मूल प्लस उज, ठीक है ना, मूलज, हाँ मूलज, उज मतलब क्या होता है? उद्भव। उज मतलब क्या होता है बच्चों? उद्भव होता है। आ रहा समझ में? तो ये समझ में आ गई बात। <clears throat> तो मूल से उद्भव होने वाली पत्तियां या फिर इंग्लिश झाड़ें तो, इंग्लिश झाड़ें तो रेडिकल लीव्स बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? रेडिकल लीव्स बोल देते हैं, ठीक है ना बात। तो इस सब में रेडिकल लीव्स मिलेंगी, मूलज पत्तियां होती हैं, ठीक है ना बात। तने से जो पत्ती निकलती है, शाखा पर तने पे जो पत्ती लगती है, ठीक है ना, वो वास्तव में जो होती है वो होती है कोलाइन, ठीक है ना, उनको क्या बोलते हैं? कोलाइन लीव्स बोल देते हैं। आ रहा है समझ में? क्लियर? चलो तो आगे बढ़े। तो अब इसकी लैंग्वेज देखो जरा, लैंग्वेज आपको बता रखी है। अच्छा इसको मेरे को हटाना पड़ेगा थोड़ा सा, है ना, ये हिंदी जो बताई है, बाकी तो मैं छोड़ रहा हूं इसमें, ठीक है। देखो जरा, शीर्ष तथा आधार पर दोनों सिरों पर सक्रिय होती है, मध्य में सबसे मोटी होती है। भोजन संग्रह बीज पत्र आधार और जड़ के जड़ दोनों में होता है, ठीक है ना। एग्जाम्पल आ गया रेडिस रेफेनस सेटाइवस, बॉटनिकल नाम याद रखो, अच्छा है, ठीक है ना, क्योंकि उसके जीनस का नाम, वंश का नाम या जेनेरा का नाम पूछ लिया जाता है, जेनेरा का नाम दे दिया जाता है जनरली कई बार, ठीक है ना। दूसरी होती है शंक्वाकार जड़ें, ठीक है ना। मस्त सा नजारा देख रहा है गाजर का, तो गाजर भी अलग अलग कलर्स की देखते हैं ना, अलग अलग टाइप की गाजर आती है ना, काली काली सी आती है कई, ठीक है ना, ये बिल्कुल रेड सी आती है और ये ऑरेंज कलर की, ये सब गाजरों का मामला मैंने यहाँ पे जखीरा तैयार कर रखा है आपके लिए, ठीक है ना। अब गाजर का मैटर क्या होता है भाई? गाजर का मैटर ये होता है कि ऊपर बेस की तरफ, बेस पर सबसे चौड़ी होती है और लगातार क्या होती जाती है? सक्रिय होती जाती है, लगातार क्या होती जाती है? सक्रिय होती जाती है। समझ रहे हो बात को? कौन नुमा, कौन शंकुआकार, शंकुनुमा होती है, समझ रहे हो बात को? कॉनिकल शेप होती है। तो ये कॉनिकल रूट ही है वास्तव में, कॉनिकल शेप मतलब ये आधार पर सबसे मोटी होगी, ठीक है ना, और धीरे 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 शीर्ष की तरफ क्या होती जाएगी? सक्रिय होती जाती है। उसके बाद में ये जो देख रहे हो ये रेडिकल लीव्स ही देख रहे हो आप, ठीक है ना। तो इसमें अगर मैं बात करूं इसकी लैंग्वेज में तो आधार पर चौड़ी और शीर्ष की ओर धीरे धीरे सक्रिय होती जाती है। डेकस कैरोटा इसका बॉटनिकल नाम है, याद रखो आप, ठीक है ना। इसके अलावा नेक्स्ट जो आ जाता है भाई कुंभी रूप जड़ें, कुंभनुमा, कुंभ मतलब होता है घड़ा, ठीक है ना। तो सलजम चुकंदर आपने देखे हैं, ठीक है ना, सलजम चुकंदर देखे हैं तो जरा देखो वास्तव में ये कुंभनुमा मैटर है, ये तो वास्तव में किससे निकला होगा? रेडिकल वाले पार्ट से। और ये तो शीर्ष भाग इसका मतलब सॉरी आधारी भाग क्या होता है? सबसे चौड़ा होता है, सबसे बड़ा होता है, कुंभनुमा घड़ेनुमा होता है। और एक साथ शीर्ष की तरफ क्या होती है? टेपर होती है, सक्रिय हो जाती है और बिल्कुल रेशनुमा हो जाती है। शीर्ष की तरफ एक साथ क्या हो जाती है? पतली होती चली जाती है, बिल्कुल रेशनुमा। यहाँ पे धीरे धीरे पतली हो रही है, यहाँ पे एक साथ पतली होगी और रेशनुमा बन गई, आ रहा है समझ में? और ऊपर रह गया घड़े जैसा मामला, ठीक है ना, बल्ब लाइक स्ट्रक्चर बन जाती है ये घड़े नुमा। तो ये चुकंदर आप देख पा रहे हो जिसमें बीटा साइनिन, बीटा बल्गेरिस नाम है चुकंदर का, ठीक है ना। तो उसमें एक पिगमेंट मिलता है जिसके कारण ये, ये कलर आता है बीटा साइनिन, है ना, बीटा साइनिन पिगमेंट है इसका। और ये शलजम सल्फर मिलती है इसमें, ठीक है ना, क्रूसीफेरी का मेंबर, ठीक, सल्फर का मैटर होता है तो उसके कारण इनमें विशेष जो गंध होती है वो सल्फर के कारण होती है, ठीक है ना। मूली खाने के बाद में जो माहौल बनता है, ठीक है ना, वो कहीं ना कहीं उसमें सल्फर की क्रियात्मक एक्टिविटी, मतलब सल्फर की नौटंकी चलती है वहां पे, है ना। तो चलो, तो उसके बाद में आधार पर फूली हुई कुंभनुमा आकृति की जड़ है जो शीर्ष की ओर एक साथ सक्रिय होकर धागेनुमा हो जाती है। चुकंदर बीटा वल्गेरिस और शलजम टर्निप, या फिर इसको बॉटनिकल नाम दिया जा रहा है ब्रेसिका रैपा, ब्रेसिका रैपा इसका बॉटनिकल नाम है, ठीक है ना बात। तो ये वास्तव में भोजन संग्रह के लिए मूसला मूल जड़ों के रूपांतरण है, तीन महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है मामला। आगे बढ़े जरा, ठीक है ना। तो नेक्स्ट देखो जरा बच्चों, ओहो और गई, ठीक है ना, उड़ गई सारी जड़, ठीक है ना। चलो, लेकिन दूसरी लेके आई है वो न्यूमेटोफोर roots, ठीक है। न्यूमेटोफोर roots, न्यूमेटोफोर roots के बारे में आप वैसे जानते हो, ठीक है ना। श्वसन जो मूल है, श्वसन हेतु जो मूसला मूल का रूपांतरण है, और इसके लिए सबसे बढ़िया, ठीक है ना, मैंग्रोव वनस्पति का नाम आपने सुना है, उसी मैंग्रोव वनस्पति के ये जड़ें आपको बता रखी हैं, देखो। और ये जो पार्ट आप देख रहे हो ये दलदली क्षेत्र है। तो वास्तव में ये मैंग्रोव वनस्पति जो है वो लवणोद्भिद पौधे होते हैं, पहले तो ध्यान रखना, कौन से पौधे होते हैं, लवणोद्भिद पौधे होते हैं। <clears throat> मैंग्रोव पौधे हेलोफाइट्स। मैंने इसलिए यहाँ पे ये लिखा है एक्चुअल में बच्चों, क्योंकि ये वाला जो क्वेश्चन आप देख रहे हो ना, ये वास्तव में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है ना। AIPMT में ये क्वेश्चन पूछ लिया है, ठीक है ना बात, पूछा गया क्वेश्चन है ये कि ये मैंग्रोव वनस्पति आखिर कौन से पौधे प्रकार, कौन से प्रकार के पौधे होते हैं, लवणोद्भिद होते हैं, ठीक है ना बात, या फिर दूसरे अदर एग्जाम वो, वो ऑप्शंस भी दे रखे थे आपको, ठीक है ना बात। तो कुल मिला के ये होते हैं वास्तव में हेलोफाइट्स। हेलो टर्म जो आती है वो सॉल्ट के लिए आती है, आप जानते हो हेलो टर्म किसके लिए आती है, सॉल्ट के लिए। यहाँ तो शब्दों का खेल है, शब्दों को पकड़ने की कोशिश करो तो लवणोद्भिद होते हैं। अब ये मैंग्रोव वनस्पति जो उगती है वो दलदली क्षेत्रों में उगती है, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हो ये दलदल है, ठीक है ना। इन दलदली क्षेत्रों में उगती है बच्चों मैंग्रोव वनस्पति। और इन दलदली क्षेत्रों की व्यवस्था क्या होती है कि इनमें ऑक्सीजन की कमी होती है, इसकी मृदा में दलदल वाली जो मृदा होती है उसमें ऑक्सीजन की क्या होती है, कमी होती है। सामान्य और नॉर्मली क्या होता है कॉन्सेप्ट कि सामान्य मृदा में सॉइल पार्टिकल्स के बीच बीच में ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है, उस ऑक्सीजन को मतलब जड़ें अपनी हेल्दी ग्रोथ जो करती हैं तो वो ऑक्सीजन उनको भी चाहिए और वहां से वो ऑक्सीजन लेती हैं। वास्तव में मृदा में ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है, उस ऑक्सीजन को रिसीव करती है जड़ें, ठीक है ना बात, और अपनी स्वस्थ वृद्धि दर्शाती है। लेकिन दलदलों की समस्या खड़ी हो गई कि ऑक्सीजन नहीं है। अब ऐसा लगता है कि बिल्कुल दम घुटने लग रहा है जड़ का भाई, समझ रहे हो को? ऐसी कंडीशन हो जाती है जैसे सर पकड़ के अपन पानी में डाल देना, समझ रहे हो तो, तो घुलित ऑक्सीजन को अपन यूज नहीं कर सकते, है ना, तो ऑक्सीजन की वहां कमी हो जाती है, अपने लिए तो कमी हो गई, भले ही उसमें घुलित ऑक्सीजन है वो जलीय जीव कर लेते हैं उसका तो यूज, लेकिन अपन तो नहीं कर पाते ना, ठीक है ना। तो इसलिए ऐसा जैसे सिर को डाल दिया पानी में और अपन छटपटा रहे हैं बिल्कुल, और पूरी जान लगा देते हैं बाहर निकलने के लिए, होता है कि नहीं होता ऐसा, है ना। तो वही कंडीशन जड़ों के साथ हो जाती है। और वास्तव में इसमें रेडिकल से निकली हुई मूसला मूल की जो प्रमुख जड़ होती है उसकी शाखाएं जो होती हैं, दम घुटने लगता है, हालत खराब होने लगती है, तो ऑक्सीजन की कमी, ऑक्सीजन प्राप्त करने के चक्कर में कि यार ये तो बाहर कहाँ मिलेगी, कहाँ मिलेगी ऑक्सीजन, कि ये तो जमीन के बाहर है भाई ऑक्सीजन, और कोई व्यवस्था नहीं है। तो वो बोला ठीक है, अपनी प्रकृति के खिलाफ, अपनी प्रकृति के खिलाफ, प्रकृति ने जो जड़ों को वास्तव में प्रकृति दी है, प्रकृति ने जड़ों को जो प्रकृति दी है कि उनको कहाँ जाना है, धनात्मक गुरुत्वानुवर्ती होना है, धनात्मक जलानुवर्ती होना है और ऋणात्मक वास्तव में प्रकाशानुवर्ती होना है, उसके खिलाफ अपनी प्रकृति के विरुद्ध वास्तव में ये जड़ें कहाँ आ जाती हैं, वायवीय होकर, उदग्र वायवीय होकर जमीन के बाहर आ जाती हैं। समझ रहे बात को? इनको बोलते हैं न्यूमेटोफोर्स। क्यों बोल देते हैं न्यूमेटोफोर्स, उसका भी रीजन है। तो पहला पॉइंट क्लियर है, मैंग्रोव पौधे लवणोद्भिद जो होते हैं O2 की कमी युक्त दलदली क्षेत्रों में उगते हैं, ठीक है ना बात। दूसरा पॉइंट क्या बन रहा है भाई, इन पौधों में मूसला मूल की कुछ शाखाएं ऊपर आकर उदग्र वृद्धि कर मृदा के बाहर आ जाती हैं, ठीक है ना, और वास्तव में श्वसन हेतु ऑक्सीजन प्राप्त करने में क्या करती हैं, मदद करती हैं। हालत खराब हो रही थी, मर जाती नीचे, तो इसलिए आना पड़ेगा, ठीक है ना बात। ये जो पौधे, ये जो जड़ें होती हैं ना बच्चों, इन जड़ों पर एक्चुअल में छोटे छोटे छिद्र होते हैं उनके शीर्षों पर, ठीक है ना, उन छिद्रों को नाम देते हैं न्यूमाथॉट्स। क्या नाम देते हैं उन छिद्रों को? न्यूमाथॉट्स, ठीक है ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, न्यूमाथॉट्स बोलते हैं, ठीक है ना, उन छिद्रों को नाम देते हैं न्यूमाथॉट्स। और न्यूमाथॉट्स जो पोर्स हैं, pneumatophores containing roots are called pneumatophore. Phore का मतलब है ऐसी उदग्र संरचना जो किसी चीज को धारण करती है, धारक है ना, धारण करने वाली संरचना को बोलते हैं फोर। कहीं पे भी फोर लग गया इसका मतलब उसी को धारण कर लिया, समझ रहे हो बात को। जैसे जैसे स्पोरेंजियोफोर स्पोरेंजिया धारण करेगा, जिसको हिंदी में बोलेंगे बीजाणुधानी धर। धर मतलब धारण करने वाली संरचना है। किसको धारण करने वाली? बीजाणुधानी को धारण करने वाली संरचना क्या होगी? बीजाणुधानी धर। कॉनिडिया को धारण करने वाली संरचना कॉनिडियम धर, कॉनिडियोफोर इंग्लिश में बोलेंगे। आ रही है बात समझ में? कॉनिडियोफोर इंग्लिश में बोलेंगे। ऐसे ही जैसे गिरधर <laughs> गिरधर क्या होता है? गिरधर मतलब गिर को धारण करने वाला कौन हो गया? गिरधर, श्री कृष्ण भगवान। बोलो बंसी वाले की जय, ठीक है ना बात। वो गिरधर होता है, तो गिर को धारण कर रखा है गिरधर ने, ठीक है ना। इंग्लिश टर्म देना जरा गिरधर को, बंसी वाले को इंग्लिश टर्म देना, कृष्ण भगवान का इंग्लिश नाम क्या होगा? माउंटेन फोर। हाँ <laughs> नया नामकरण हो रहा है कृष्ण भगवान का, ठीक है ना, माउंटेन फोर बोलो। तो कुल मिला के फोर क्या है? किसी चीज को धारण करने वाली संरचना है, ठीक है ना, आगे लगा दो उसमें फोर, ठीक है ना, तो जिसको धारण कर रहा है उसमें आगे फोर लगा दो, बन जाएगा वही। तो न्यूमाथोड्स को धारण करने वाली संरचना कौन सी होगी? न्यूमेटोफोर। कोई दिक्कत? इसलिए इन जड़ों को क्या नाम देंगे बच्चों? ये श्वसन मूल होती हैं जिन्हें न्यूमेटोफोर्स कहते हैं। Any problem? Any problem? No problem? No problem. तो बढ़े आगे, ठीक है ना। <clears throat> दूसरा तो देखो जरा यहां पे ये डायग्राम भी देखो जरा, इसमें अगर मैं बात करूं तो ये जो ये पोर्स लाइक स्ट्रक्चर दिख रही है आपको, ठीक है ना, ये पोर्स लाइक स्ट्रक्चर दिख रही है, ठीक है ना, ये होते हैं एक्चुअल में न्यूमाथोड्स। क्या होते हैं बच्चों ये? न्यूमाथोड्स, ठीक है ना। और न्यूमाथोड्स को धारण करने वाली जड़ों को ही नाम दे दिया न्यूमेटोफोर्स। तो मैंने अभी बताया था प्रकृति के विरुद्ध है। इनकी प्रकृति तो कैसी थी भाई? इनकी प्रकृति तो ये थी कि ये भूमिगत होनी चाहिए, ठीक है ना, नीचे वृद्धि करनी चाहिए, धनात्मक गुरुत्वानुवर्ती होनी चाहिए, धनात्मक ही जलानुवर्ती होनी चाहिए, ऋणात्मक क्या होनी चाहिए? प्रकाशानुवर्ती होनी चाहिए। लेकिन सब इनका उल्टा होता है, ये तने के जैसी लक्षण दर्शाती, समझ रहे हो आपको? इसलिए कैसी कैसी होनी चाहिए समझ में आ गया? हाँ, अब नहीं बताने वाला, अरे बता दिया और क्या बताऊंगा, ठीक है ना। तो कैसी कैसी होनी चाहिए जरा देखना, उदग्र वायवीय होनी चाहिए, ऋणात्मक क्या है? ऋणात्मक गुरुत्वानुवर्ती, ऋणात्मक जलानुवर्ती, ठीक है ना बात, और धनात्मक प्रकाशानुवर्ती। उल्टा मामला है, जड़ों के विरुद्ध, जड़ों की प्रकृति के विरुद्ध है, ठीक है ना बात। सब में अपवाद तो आने ही थे, ठीक है ना, biology है, अपवादों की विज्ञान है, तो biology में तो ये जरूरी थी ही चीजें, ठीक है ना। क्यों जरूरी थी? ढेर सारे अपने आप जैसे जैसे आगे बढ़ोगे मेरे साथ आपको समझ में आने लगेगा कि biology में ये अपवाद आना जरूरी था, अदरवाइज वास्तव में जो, जो प्रकृति है, जिस तरह से संतुलन चल रहे हैं, जिस तरह से विकास हो रहे हैं, वास्तव में अगर ये अपवाद नहीं आते तो शायद ये डेवलपमेंट भी नहीं हो पाते, ठीक है ना। बने रहो मेरे साथ, बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में इनके एग्जाम्पल्स देखो जरा बच्चों, एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी ने हमको केवल एक एग्जाम्पल दे रखा है, ये ही ट्रिपल स्टार है, क्वेश्चन जनरली इसी से पूछा जाता है, लेकिन फिर भी दूसरे कुछ एग्जाम्पल्स अगर आप याद रख सकते हो तो ठीक है। पहले ये याद होना जरूरी है, राइजोफोरा पे क्वेश्चन बनेगा, ठीक है ना। सोनेरेसिया है, एविसेनिया और हेरिटेरा है, ये दूसरे कुछ मैंग्रोव वनस्पति के पौधे हैं, ठीक है ना। इनकी एक और खास बात होती है, क्योंकि भाई सीधे ही बीज अगर दलदल में डाल, डाल दें तो बीज तो सबसे पहला काम यही करता है, बीज पहले जल खींचता है, साथ में ऑक्सीजन भी खींचता है, याद करो, समझ रहे हो तो।
माइक्रोपाइल जो होता है, छोटा छिद्र होता है ना बीच में, उसमें से खींचता है ना, उसके माध्यम से मृदा से जल खींच लेता है, ठीक है ना। इसके अलावा वास्तव में ऑक्सीजन खींचता है, ऑक्सीजन तो है ही नहीं, तो दलदल में अगर बीज चला जाता तो उग जाता क्या, नहीं उगता। तो एक विशेष व्यवस्था बनेगी इनमें, ठीक है ना। कौन सी व्यवस्था बनेगी, this mystery will be unveiled after some time, ठीक है ना, इन नेक्स्ट video lectures, ठीक है ना। अरे मतलब इस राज से पर्दा उठाएंगे, इस राज का पर्दाफाश करेंगे अपन अगले video lectures में कुछ, ठीक है ना बात। <clears throat> बढ़े आगे, ठीक। तो ये राइजोफोरा और ये सब मैंग्रोव वेजिटेशन, एनी प्रॉब्लम तो न्यूमेटोफोर समझ में आ गई, क्लियर कट। श्वसन मूल बोल दो, श्वसन मूल बोल दो, श्वसन के लिए ऑक्सीजन प्राप्त करने के लिए जो जड़ें होती हैं, Tap root का मॉडिफिकेशन है बच्चों। <clears throat> और नेक्स्ट ग्रंथिका में जड़ें, नाइट्रोजन स्थिरीकरण, नाइट्रोजन स्थिरीकरण का नाम आते ही राइजोबियम बैक्टीरिया का नाम आ जाता है, राइजोबियम लेग्यूमिनोसोरम सर, लेग्यूम पौधों में, ठीक है ना, जड़ें जो होती हैं उनमें रूट नोड्यूल्स मिलती हैं, मूल ग्रंथियां मिलती हैं। तो बस वो मूल ग्रंथियों युक्त जो मूल होती है उन्हीं को बोल देते हैं ग्रंथिका में जड़ें, जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण हेतु होती हैं। ये मस्त सा डायग्राम आपको देखो जरा, ये लेके आया हूं मैं यहाँ पे। अच्छा, इसमें पता है मूल ग्रंथियां जो आप देख रहे हो, गोल मूल है ना, ये वाली तो ये मुख्य जड़ है Tap root का, तो इस पे भी वास्तव में ये क्या होती हैं, ग्रंथियां लगती हैं, मूल ग्रंथि इस पे भी बनती हैं और इनकी शाखाओं पर भी बनती है ना, शाखाओं पर ध्यान रखना, दोनों पे बन जाती हैं, ठीक है ना। ये इनकी शाखाएं, ये जबकि प्राथमिक जड़ थी ये, ये इनकी शाखा इन पर भी लगती हैं, तो दोनों जगह पे लगती हैं वास्तव में। अब ये क्या है, राइजोबियम बैक्टीरिया root hair के माध्यम से पहुंचता है, ठीक है ना, इन्फेक्शन थ्रेड बना बना के और इन्फेक्शन थ्रेड के माध्यम से पहुंच जाता है कॉर्टिकल roots में, कॉर्टिकल पार्ट में, पेरिसाइकल वाले परिरंभ वाले भाग में, ठीक है ना, वहां अपनी हरकतें करता है और ठीक है ग्रंथि तैयार है और उसी में नाइट्रोजन स्थिरीकरण किया जाता है। पूरा नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कंप्लीट सिनेरियो अपन इसको कंप्लीट टॉपिक की फॉर्म में पढ़ेंगे मिनरल न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में, ठीक है ना। कोई दिक्कत? अच्छा, इन जड़ों को अगर काटें, मूल ग्रंथि वाला भाग जो अगर पार्ट को काटा जाए, ठीक है ना, तो वहां उस जड़ का जो केंद्रीय भाग होता है वो लाल और गुलाबी सा दिखाई देने लगता है। वो वहां पर एक वर्णक मिलता है बच्चों, लेग्यूमिनस प्लांट का में हीमोग्लोबिन के समान एक वर्णक मिलता है, लेग हीमोग्लोबिन, कशेरुकियों का जो हीमोग्लोबिन है उसी के जैसा, ठीक है ना, लेग हीमोग्लोबिन बोलते हैं, लेकिन लेग्यूमिनस हीमोग्लोबिन, ठीक है ना, उसके कारण वो वर्णक के कारण वो लाल और गुलाबी कलर आ जाते हैं। तो ये कुछ एक पॉइंट आपको दे रखे हैं। इन जड़ों में मूल ग्रंथियां मुख्य जड़ और उसकी शाखाओं पर नाइट्रोजन स्थिरीकारक जीवाणु द्वारा बनाई जाती हैं, राइजोबियम लेग्यूमिनस सेरम। क्लियर पॉइंट, ये तो आपको सबको याद है ही सही। मूल ग्रंथियों का केंद्रीय भाग लेग हीमोग्लोबिन वर्णक के कारण लाल अथवा गुलाबी दिखता है, एनी प्रॉब्लम। और लेग्यूम पौधों पौधे इसका उदाहरण बन जाएंगे, मटर, पाइसम सटाइवम, अल्फा अल्फा है, ठीक है ना। इसके अलावा वास्तव में लेंटिल्स, मसूर जो होती है दाल, है ना, क्लोवर बीन, ब्रॉड बीन, ये बीन्स जो होती हैं, है ना, सेम की फली जो होती है, ये सब सारे पौधों में वास्तव में रूट नोड्यूल्स मिलती हैं। हाई, ये एराकिस हाइपोजिया, एराकिस हाइपोजिया कौन, मूंगफली का केस है ना, इनकी जड़ों में जो है वो सब सिस्टम इस तरह के दिखाई देते हैं।
ये मूल ग्रंथियां मिलती हैं, तो ग्रंथिका में जड़ें। अच्छा ध्यान रखना है इसमें, ऐसा ही एक नाम आएगा अपन को अपस्थानिक जड़ों के रूपांतरण में, नोड्यूलोज रूट, वो भी ग्रंथिल ग्रंथिका में जड़ है, लेकिन वो रेशेदार अपस्थानिक मूल का क्या होगा, रूपांतरण होगा, समझ रहा तू? तो Tap root में भी ग्रंथियां देखने को मिली, अपस्थानिक रूट में भी ग्रंथिका जैसी कंडीशन देखने को मिल जाती है, ठीक है ना। तो वो भी उसका उदाहरण बनेगा, वो दूसरा मैटर होगा, लेकिन वो अपस्थानिक जड़ का केस बनेगा, ठीक। और नेक्स्ट आ जाता है भाई अपस्थानिक जड़ों के रूपांतरणों में देखेंगे, ये Tap root के मॉडिफिकेशंस मेन मेन ये थे। एक अगर आप और बताऊं मैं तो जनन के लिए वास्तव में मूसला मूल का रूपांतरण। अब याद करो मैंने जननिक जड़ें बताई थी एक जगह पर, शुरुआत में ही मैंने बताया थी कि जड़ें कलिकाएं धारण नहीं करती, लेकिन अपवाद था उसका, अपवाद था आइपोमिया बटाटा स्वीट पोटैटो, लेकिन ये तो अपस्थानिक जड़ का रूपांतरण देखेंगे अपन अभी देखने वाले हैं। एक बताया था बच्चों, याद करो कौन सा बताया था, डलबर्जिया शिशु शीशम। शीशम वास्तव में जो होता है वो Tap root रखता है और वो Tap root वास्तव में बड्स बियर करती है और वो इसलिए जननिक जड़ बन जाती है। तो शीशम जननिक मूसला मूल जनन के लिए जो मूसला मूल का रूपांतरण हुआ वो शीशम उसका उदाहरण चला जाएगा। अब मैं बात कर रहा हूं अपस्थानिक जड़ों के रूपांतरण के लिए, ठीक है ना बात, अपस्थानिक जड़ों का रूपांतरण तो ढेर सारे हैं, अलग अलग देखने वाले हैं हम। रेशेदार मूल भी अपस्थानिक मूल होती है, घास का केस बन जाएगा, संग्राही जड़ें भी देखेंगे अपन, वही अभी स्वीट पोटैटो आया था, खम मूल का केस देखेंगे अपन, ठीक है ना, ये बेनियन ट्री में। तिर्यक मूल देखेंगे अभी ज्वार बाजरा वगैरह में, चिपकी हुई जड़ें क्लिंगिंग roots देखेंगे एपीफाइट्स में, ठीक है ना, क्या होती हैं जो चिपकाती हैं वो अलग होती हैं। अधिपादपी जड़, लेकिन उसी ऑर्किड में, ऑर्किड के ही प्लांट में अधिपादप में ही वास्तव में जो जड़ें जो लटकने वाली जड़ होती हैं वो अधिपादप, ये एक ही तरह के पौधे में मिल जाती हैं दोनों, ठीक है ना। और नेक्स्ट चूसकांगी जड़ भी देखेंगे, इसके अलावा रूट थॉर्न भी हो जाते हैं, ठीक है ना, इसके अलावा बैलेंस करने वाली जड़ें भी बन जाती हैं, ठीक है ना। लीफ roots जिनको जो सीधे लीफ roots में कन्वर्ट हो जाती हैं तब लीफ रूट बोलते हैं, लेकिन लीफ के ऊपर भी जड़ें निकलती हैं जिसको वास्तव में क्या बोल देते हैं, एपीफाइटिक roots बोल सकते हैं, सॉरी एपीफिलस रूट बोल सकते हैं ना, एपीफिलस मतलब लीफ के ऊपर, तो वो भी जड़ें हैं। तो कई सारी जड़ें हैं इनके, एक एक करके अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो अपन बात कर रहे जा रहे हैं रेशेदार अपस्थानिक जड़, ठीक है ना। अपस्थानिक मैंने बताया था, रेशेदार जड़ भी कैसी होती है, अपस्थानिक जड़ होती है, क्योंकि अपने स्थान से नहीं निकलती, रेडिकल होता है स्थान, ठीक है ना। बीज में भ्रूण, भ्रूण का रेडिकल मूलांकुर, और मूलांकुर से अगर डायरेक्ट दीर्घीकरण से कोई जड़ बनती है तो वो सत्य जड़ थी, मूसला जड़ थी, प्राथमिक जड़ थी, ठीक है ना, प्राइमरी रूट थी। लेकिन अगर रेडिकल के अलावा पौधे के किसी भी अन्य भाग से जड़ निकलती है तो उसको ही हमने नाम दिया था अपस्थानिक जड़। और वास्तव में रेशेदार जड़ की भी कहानी क्या होती है कि पहले रेडिकल से निकलती तो है प्राथमिक जड़, लेकिन वो तुरंत ही क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है, और तने के आधार से फिर ढेर सारी पतली पतली रेशेनुमा एक जैसी एक समान जड़ें निकलती हैं, ठीक है ना, पूरा गुच्छा सा निकलता है, वो रेशेदार जड़ हो जाती है। घास इसका उदाहरण बन जाएगा। एनी प्रॉब्लम, एनी दिक्कत, एनी दिक्कत, नो दिक्कत। देखो जरा ये घास का पौधा बता रखा है, तो ढेर सारी एक जैसी एक जैसी जड़ें हैं, ठीक है ना बात, पतली पतली सी पतली पतली सी, ये तने के आधार से निकली हैं, प्राथमिक जड़ तो इनकी खत्म हो चुकी है, ठीक है ना। तो ये रेशेदार जड़ें हैं, तो ये भूमिगत जड़ें होती हैं जो पतली एक समान धागेनुमा होती हैं, तने के आधार से निकलती हैं। काम है जल अवशोषण पौधे का, मृदा में बंधन बांधने का काम करती हैं, वो सब काम क्लियर है यार। साइनोडोन डेक्टाइलोन इसका नाम है, ठीक है ना। दूब घास, बरमुडा ग्रास, हाँ do you know Bermuda grass, ठीक है ना। तो बरमुडा घास का केस ही बन जाता है, ठीक है ना। इसके बाद में नेक्स्ट, वाह बलवीर जी के क्या कहने यार, हैं, salute to our computer operator, आपके लिए बहुत बेहतरीन काम किया जा रहा है उनके द्वारा, ठीक है ना। बलवीर जी उनका नाम है, तो बिल्कुल उन्होंने टीम neet vision को बहुत बल दिया है। हनुमान जी हैं वो हमारे टीम neet vision के, ठीक है ना, तो उनके लिए भी सल्यूट है। तो देखो जरा, आपके लिए बहुत जबरदस्त जबरदस्त मतलब वो एक इनोवेटिव आइडियाज अपने दिमाग में लाके और इन, इनको यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर रहे हैं वो, ठीक है ना। तो चलिए आपके सिलेक्शन के लिए हम पूरी तरह से दमदारी से जुटे हुए हैं बच्चों। एक एक हमारा एक एक बंदा नया हीरा है, है ना, अपनी टीम में, तो शानदार तरीके से लगे हुए हैं वो अपने मेहनत करने। तो देखिए जरा, संग्राही अपस्थानिक मूल, मतलब अपस्थानिक जड़ें भी भोजन का क्या कर रही हैं, संग्रह, तो ये भी खाद्य हो जाएंगी, भोजन संग्रह कर ली, तो आकृति के आधार पर ये भी अलग अलग प्रकार ही होते। सेम वही है, मूसला मूल का मामला था वहां भी, अब यहाँ अपस्थानिक जड़ का आ जाएगा, बस इतना सा है मैटर, ठीक है ना बात। देखो जरा, सबसे पहले कंदिल मूल, ट्यूबरस रूट है, एक एक करके डिस्कस करेंगे, पहले मैं शॉर्ट में जल्दी से ब्रीफिंग कर रहा हूं, ठीक है ना। कंदिल मूल ट्यूबरस रूट है, ट्यूबर की फॉर्म में आ जाएगी, ठीक है ना, शकरकंद डायग्राम से पता चल रहा होगा। दूसरा है फैसिकुलेटेड, फैसिकुलम जो होता है ना बच्चों, फैसिकुलम, फैसिकुलम का मतलब होता है गुच्छा, गुच्छा, कहीं पे भी टर्म आ जाए फैसिकुलम, बंच का मतलब होता है, ये बंच या गुच्छा होता है फैसिकुलम का, है ना। फैसि मतलब गुच्छे में जड़ आती है, ठीक है ना। देखेंगे अपन, ये देखो गुच्छे में ही है जड़, देख रहे हो आप, डहेलिया का एग्जाम्पल चल रहा है, ये ये जड़ किसकी है, डहेलिया की। यहाँ पर अगर मैं बात करूं डायरेक्ट डायग्राम से मेरे को आंसर दो, तो ये कौन सा हो गया, ये हो गया स्वीट पोटैटो, सही है बात, स्वीट पोटैटो। अभी आगे आ रहे हैं वो तो, लेकिन खुद ही बताओ डायग्राम से ही, ठीक है ना। ये कौन से हो जाएगा, ये हो जाएगा डहेलिया। आ रही है बात समझ? चलिए आगे देखो जरा, नेक्स्ट आ जाती है गांठदार, अभी बताया था नोड्यूलर ग्रंथिका में जड़ थी नाइट्रोजन के लिए, वो मूसला मूल का रूपांतरण था बच्चों। नोड्यूलोज रूट अपस्थानिक जड़ों के रूपांतरण में भी केस बन जाता है, लेकिन यहाँ पे जो आप देख रहे हो, ये ये देख रहे हो, ये आमा हल्दी बोलते हैं इसको, है ना, कुरकुमा अमाडा, आमा हल्दी बोलते हैं, है ना।
कुरकुमा अमाड़ा, है ना। कच्ची हल्दी अगर आप देखो तो इसकी सब्जी भी बनाई जाती है ना, है ना, तो वो वाला पार्ट है, ये हल्दी वाला पार्ट है, आमा हल्दी इसको नाम दिया जाता है, कुरकुमा अमाड़ा। तो शानदार सा आप डायग्राम आपके सामने है। वलयाकार जड़ें एन्युलेटेड roots हैं, देखो जरा वलयाकार जड़ों में ये वलय वलय सी संरचनाएं बन रही हैं, है ना, इस तरह से ये ये जड़ें बन जाती हैं, ये वलयाकार जड़ें का केस बनता है। तो रिंग नुमा स्ट्रक्चर है, वलय है, एन्युलस, एन्युलस होती है वलय, है ना। एन्युलस का मतलब क्या होता है बच्चों? एन्युलस का मतलब होता है वलय, है ना, तो वलयाकार वलय, क्लियर है बच्चों, ठीक है, एन्युलस। इसके अलावा दूसरा देखें अगर तो मणिकाकार जड़ें, मणि, मणिका, ठीक है ना, बीड्स, मोती, है ना, मोती नुमा संरचना, और धागे में जैसे मोती पिरोई हुई है, ठीक है ना, तो धागे में मोतियों की माला जैसी नहीं होती, तो ऐसे छोटे छोटे से मोती जैसी संरचनाएं दिखाई दे रही हैं, ये देख रहे हो आप, है ना, क्या शानदार वाला माहौल दिख रहा है। ये ये मोती जैसी संरचनाएं हैं और ये आपस में क्या है, कनेक्टेड है, इस तरह से जुड़े हुए हैं, ये मोती सब धागे नो, बिल्कुल मोतियों की माला जैसी ही तो दिखाई दे रही है यार, ठीक है ना। तो ये मणिकाकार जड़ें होती हैं, ठीक। और ये वास्तव में <clears throat> माहौल शानदार वाला है ना, डायग्राम तो देखो क्या विचित्र प्रकृति ने वो शानदार वो, वो दिए हैं। इसको नाम दिया जाता है बच्चों मोनिली फॉर्म, ठीक है ना, वाइटस अंगूर के केस में इस तरह का दिखाई देने लग जाता है, ऐसी चीजें दिखाई देती हैं, ठीक है ना। अंगूर की जड़ें जो होती हैं वो इसी तरह की बनेंगी। तो एक एक करके हम इनको डिस्कस करते हैं बच्चों। सबसे पहले संग्राही अपस्थानिक मूल में भी कौन सी, ट्यूबरस रूट, कंदल मूल। उदाहरण कौन सा आ गया, स्वीट पोटैटो दिख गया। इसमें होता क्या है बच्चों पता है, ये एक्चुअल में रेशेदार जड़ होती है। शकरकंद की जो जड़ है वो रेशेदार अपस्थानिक जड़ है, रेशेदार अपस्थानिक जड़ होती है। उस रेशेदार जड़ का जो शीर्ष होता है वो वास्तव में भोजन संग्रह करता है और वो फूलता है, अनियमित रूप से फूलता है, तब बनती है शक्कर युक्त कंद, शकरकंद। लेकिन कंद जो होता है वो तो आलू है, हम पढ़ेंगे आगे, ठीक है ना। और ये है शक्कर युक्त कंद, ठीक है ना, शकरकंद। ये जड़ है और वो तना है, एक है ना, है तो दोनों जमीन में ही, ठीक है ना, लेकिन एक जड़ और दूसरा तना, वो कंद, ये शकरकंद, शक्कर युक्त मीठा कंद, ठीक है ना। आलू और शकरकंद को दोनों को अगर वास्तव में क्या कर दिया जाए, बॉयल कर दिया जाए, ठीक है ना, उबालें अगर इनको, मतलब सिजोलें एक तरह से, तो और दोनों को मिक्स कर दें तो पता थोड़ी चलता, किससे पता चलता है, टेस्ट से। शक्कर युक्त कंद जो होगा, जो मीठा कंद होगा वो शकरकंद है, लेकिन वो जड़ है, और आलू जो होगा वो तना होगा, देखेंगे अपन आगे, ठीक है ना।
कोई दिक्कत है भाई? तो सिंपल सा फंडा है, बस हो गया, फिर तो मैटर ही के खत्म करो। अरे लैंग्वेज अपने आप बनाया करो यार, इसलिए मैं डायग्राम पहले चिपका रहा हूँ, ठीक है ना। जानकार उदाहरण लाओ morphology में, जानकार उदाहरण, जानकार उदाहरण अगर morphology में आपने बैठा लिए तो कॉन्सेप्ट तो वैसे ही क्लियर हो जाएंगे, और उदाहरण ही जब बैठ गए तो एग्जाम्पल तो सब खत्म हो गए ना अपने आप ही यार, है ना, ठीक है। तो अपने आप ही क्लियर हो जाएगा यार। प्रकृति ही तो morphology है, प्रकृति का बाहरी स्वरूप morphology. आइपोमिया बटाटा इसका शानदार सा, ठीक है ना, डायग्राम आपके सामने है। और दूसरा केस जो होता है वो है गुच्छिका मय मूल, फेसिकुलम मैंने बताया था अभी गुच्छे के रूप में, तो गुच्छे के रूप में ये आपको डायग्राम दे रखा है एनसीईआरटी ने, ठीक है ना। और ये वास्तव में एस्पेरेगस का डायग्राम अपन को दिया हुआ है। ये जो डायग्राम है वो किसका है, एस्पेरेगस का। ये गुच्छे में आती हैं ये जड़ें, ये देख रहे हैं ना यहाँ पे, ये इस तरह से गुच्छे में आती हैं एक्चुअली जड़ें ये, ठीक है ना, गुच्छे में आती हैं। जैसे अभी डहेलिया का देखा था शानदार सा एक नजारा है ना, डहेलिया का, तो इस तरह से अनियमित क्या बन जाएंगे, गुच्छे बन जाएंगे इस तरह से, है ना। तो गुच्छे में जड़ें आती हैं वास्तव में, और ये हो जाती हैं गुच्छिका में जड़। तो देखो जरा, जड़ें तने के आधार से गुच्छे में निकलती हैं तथा भोजन संग्रह से मांसल हो जाती हैं, फ्लैशी हो जाती है, ठीक है ना। उदाहरण क्या बन जाएगा, डहेलिया, एस्पेरेगस। डहेलिया का उदाहरण जो अभी मैंने बताया था इससे पहले, वो डहेलिया का केस था। और ये बन जाएगा, ये किसका, किसका है, ये एस्पेरेगस का है, और ये किसका है, ये डहेलिया का केस बनता है। समझ रहे हो बात को? Any problem? नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो संग्राही अपस्थानिक मूल, दूसरी कौन सी हो जाती है, नेक्स्ट एग्जाम्पल कौन से बन जाएंगे जरा देखना। गांठदार जड़, नोड्यूलोज अभी आया था, नोड्यूलोज का केस कौन सी थी, आमा हल्दी, हाँ, कुरकुमा अमाडा, आमा हल्दी। इसमें क्या हुआ, इसमें भी सेम नजारा वही है, जड़ों के शीर्ष क्या हो गए, फूल गए और भोजन संग्रह कर लिया, खाद्य बन गई जड़ें, इसीलिए तो हल्दी को खाते हैं, ठीक है ना। तो ये आमा हल्दी का केस बनता है। मस्त प्लांट से देखो, तने के आधार से निकली जड़ और उसके वो शीर्ष क्या हो गए, फूल गए, ठीक है ना, कर लिया भोजन का संग्रह। नेक्स्ट क्या कौन सा है बच्चों, गांठ जैसी बन गई ना, गांठ जैसी बन गई है ना, नोड्यूल बन गई, नोड्यूल, तो कुरकुमा अमाडा का केस। नेक्स्ट है वलयाकार एन्युलेटेड roots का केस बनता है बच्चों। देखो मस्त चमकाई, चम, चमका रखी है, है ना, बलबीर जी का ही हुनर है, चमकाई थी उन्होंने, ठीक है ना। तो देखो जरा ये चमकी हुई जो जड़ दिख रही है, ये वलय दिख रही है आपको क्लियर कट, है ना, ये वलय दिख रही है आपको शानदार वाली, तो इस तरह से इसलिए नाम दे दिया वलयाकार। आकृति के आधार पर ये जड़ों के नामकरण हो गए हैं, ठीक है ना। देखो जरा, जड़ों में क्रमवार वलयनुमा फूले हुए भाग होते हैं, लगातार क्रमवार क्रमिक रूप से वलयनुमा फूले हुए भाग होते हैं। सेक्रोसिया इसका एग्जाम्पल बन जाता है बच्चों, ठीक है ना। ज्यादा एग्जाम्पल एग्जाम्पल इनके याद रखने की ऐसी कोई खास जरूरत नहीं है, ठीक है ना।
इसको अगर नहीं रखना चाहो कोई दिक्कत नहीं है, ये एक्स्ट्रा है, आउट है, मतलब अभी एनसीईआरटी ने नहीं दे रखी है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत एक आइडिया बस लेके चलो इनको, जो काम का मामला था वो यहाँ तक का अभी कवर कर सकते हो। मैं बताता चलूंगा, ये आउट ऑफ एनसीईआरटी का साइन मैं इस तरह से लगा रहा हूँ, ठीक है ना। लेकिन अगर वो चीजें याद हो जाती हैं तो एक बार रफली जरूर पढ़ लेना, ठीक है। बढ़े आगे, नेक्स्ट वास्तव में वही मणिका में, तो देखो जरा मणियों के समान ये शानदार वाली मणि, ठीक है ना, ये मोती, और ये मोती किससे जुड़े हैं, धागे से जुड़े हैं, समझ रहे हो बात को, ये धागे से जुड़े हैं, ये मोती, ये मोती, ये मोती और धागे से जुड़े हैं, ठीक है ना। तो मणिका में या बीडेड बोलते हैं या फिर इनको बोलते हैं मोनिलीफॉर्म, है ना, मोनिलीफॉर्म। तो जड़ें नियमित अंतराल में फूलती हैं भोजन संग्रह के कारण, समझ, मणियों जैसी, ठीक है ना, मोतियों जैसी। अंगूर, करेला, करेला को बोलते हैं मोमोर्डिका, ठीक है ना, बिटर गार्ड जिसको बोलते हैं, कड़वा करेला, बिटर गॉर्ड, ठीक है ना, तो कड़वा गॉर्ड है। <clears throat> क्लियर पॉइंट भाई। तो बीडेड का केस बन जाता है। नेक्स्ट आ जाती है खंभमूल। खंभमूल तो प्रॉप रूट या फिर पिलर रूट। पिलर रूट कौन सी, खंभमूल कौन सी? अरे यार सर ये तो वो है, ये तो जानते हो भाई सब, कौन सी है? हाँ, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल बरगद, ठीक है ना। और बरगद में कौन सी जड़ें होती हैं? फाइकस बेंगालेंसिस को नाम देते हैं ये री, ठीक है ना। ये शाखाओं से निकलने वाली, ये लटकने वाली, ये देखो शानदार वाली लटकी पड़ी है, यहाँ तक लटकी पड़ी, ठीक है ना बात। अब पहले तो लटकी लंबी लंबी शाखाएं होती है बरगद की भाई, है ना। उस लंबी शाखा में अब यहाँ तक का मामला चल रहा है तब तो ठीक है, लेकिन एक किलोमीटर लंबा अगर ये कर दें हाथ तो क्या ये ऐसे ही रह जाएगा क्या? इसको सपोर्ट चाहिए नीचे, तो खंभ के नुमा क्या दे दिया जाता है इनके द्वारा, सपोर्ट दे दिया जाता है, समझ रहे हो? तो, तो बरगद की लंबी शाखाओं को खंभनुमा क्या दिया जा रहा है, सपोर्ट दिया जा रहा है। तो उन्हीं शाखाओं से ही निकल रही है ये जड़ें, ठीक है ना। मूल गोप होती है इनमें भी बाकायदा, ठीक। अब उस समय तो ये लटक रही है, ए, एक, एक तरह से वजन हो गया उस समय तो, उस समय ये सहारा नहीं दे रही, उस समय तो उल्टे ये लटकी पड़ी है खुद, ठीक है ना, वजन बन गया उल्टे एक तरह से। लेकिन उस दौरान भी थोड़ा बहुत नमी वगैरह ये हल्का फुल्का क्या कर सकती हैं, अवशोषित कर लेती हैं, ठीक है ना। रूट कैप इनमें भी मिलती है, और जब ये नीचे चली जाती हैं तो जमीन में जाके और वहां पे वास्तव में पूरी तरह से जब प्रॉपर जड़ के रूप में पहुंचती हैं, ठीक है ना, अतिरिक्त खनिज लवण जल का हल्का फुल्का अवशोषण कर लेती हैं, ठीक है, अतिरिक्त मात्रा में। लेकिन मुख्य काम इनका होता है उन लंबी शाखाओं को सहारा देना, सपोर्ट करना, खंभ के जैसे, बिल्कुल खंभ के जैसे अड़िग हो जाती हैं और सपोर्ट करती हैं उन लंबी शाखाओं को। अरे बात समझ, ठीक। तो फाइकस बेंगालेंसिस फाइकस की जाती है। मोटी वायवीय जड़ें जो पौधे की लंबी शाखाओं से उत्पन्न होती हैं तथा नीचे मृदा की ओर वृद्धि करती हैं। कभी झूले हो जड़ों से? हाँ।
अपन झूले भाई खूब, ठीक है ना, क्योंकि हमारे गांव में घर के पास में ही एक बरगद का वृक्ष है, अब भी जबरदस्त वाला, ठीक है ना। और वहां पे बिजली चलती थी तो वहां पर जब नहाने करने जाते थे, ऐसे ही बाहर नहाते थे, <laughs> बाहर बाहर जान जाते थे वही गांव में तो, है ना, तो नहाने करने जाते थे तो वहां पे मस्त वाली ये जड़ें थी, उनसे खूब मतलब झूले बना रखे थे इनके, है ना, शानदार वाले। तो ये मस्त वाली जड़ें हैं, तो लेकिन जब ये नीचे चली जाती हैं, देखो ये मृदा में चली गई, अब ये सहारा देंगी, अब सहारा देंगी, अब नहीं दे रही, अभी तो ये लटकी हुई है तो ये नहीं दे रही, ये सहारा। तो यंग जब होती है तब ये सहारा नहीं देती, सहारा देती है परिपक्व होने पर। अरे बात, तो मोटी होती है, लंबी शाखाओं से उत्पन्न होती है, नीचे मृदा की ओर वृद्धि करती है। खंभ मूल के काम कौन कौन से हो गए? लंबी शाखाओं को खंभ के जैसे सहारा देना, मृदा में प्रवेश के बाद पौधे को बांधे रखने में सहायक, अतिरिक्त पोषकों एवं जल का तने को परिवहन कर दिया जाता है। तो ये सिंपल सा आपको एग्जाम्पल डायग्राम अपन को एनसीईआरटी ने दे भी रखा है, ठीक है ना। नेक्स्ट आ जाती है बच्चों तिर्यक जड़, स्टिल्ट रूट, ये भी अच्छा नाम है, ठीक है ना, और एग्जाम्पल बढ़िया एग्जाम्पल बनता है, ये भी इंपॉर्टेंट बनता है, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट है भाई, ये भी ध्यान रखना इसका भी मामला, ठीक। तिर्यक जड़ें स्टिल्ट रूट बोलते हैं या फिर इनको बोलते हैं ब्रेस रूट, है ना, स्टिल्ट रूट या ब्रेस रूट इनको नाम दिया जाता है। अब सुनो जरा बच्चों, डायग्राम लाऊंगा मैं तो पहले डायग्राम से कवर करना है। तिरछी जड़ें, हाँ देखा कोई नजारा इस तरह का है? कौन कौन से प्लांट में दिखता है जरा बताओ, हाँ ऐसा नजारा दिखता है? बाजरे में ऐसा ही होता है, गन्ने में ऐसा ही होता है, शुगर कैन, है ना, कोई दिक्कत है? इसके अलावा ज्वार में भी ऐसा ही होता है, इसके अलावा मक्के में भी ऐसा ही होता है, होता है नहीं होता? पेंडेनस एक स्क्रूपाइन प्लांट है, उसमें भी ऐसा ही नजारा होता है। अब हो क्या रहा है यहाँ पे, अपन अपन एक तरह से इस फोटो से ही सीधे सीधे कॉन्सेप्ट्स निकाल रहे हैं, मतलब उसकी लैंग्वेज निकाल रहे हैं कुल मिला के। बताओ मेरे को खुद ही, ठीक है ना। इस लैंग्वेज में देखें यार, ये बिल्कुल आधारी क्या है, पर्व संधियां हैं, कुछ आधारी पर्व संधियां, ये बिल्कुल आधार की है, ये उससे और ऊपर वाली, और यहीं से वास्तव में ये ये सच, अच्छा सबसे आधार की तो ये रही, ठीक है ना। तो कुछ आधारी पर्व संधियों से वास्तव में ये इस तरह की जड़ें निकलती हैं, और जो तिरछी हैं, और तिरछी होकर कहाँ जाती हैं, मृदा में जाती हैं, वहां शाखन भी ले लेती हैं अंदर ही मृदा में ही, समझ रहे हो तो, और बिल्कुल सहारा देती हैं, जैसे टेंट, कभी टेंट लगा हुआ देखा ना, टेंट से वास्तव में जो वो होते हैं बीच में वास्तव में जो छोटे छोटे से वो लट्ठे जो गाड़े जाते हैं, उनमें से ऐसे खींचते हैं रस्सों को यूं तिरछा तिरछा खींचते हैं, एक इधर खींच दिया, एक इधर खींच दिया, तब वास्तव में पूरी जो टेंट में है वो मजबूती आती है, वो उड़ता नहीं, समझ रहे हो। तो कई बार उड़ भी जाते हैं और ज्यादा तेज हवा आ जाती है, तो देखा होगा नजारा, ठीक है ना। <clears throat> मेरी शादी में हुआ था ऐसा खेल, <laughs> है ना, मेरी शादी में वास्तव में तो लगन टीके का प्रोग्राम था, दो जगह टेंट लगे थे, है ना, और पहले तो मस्त वाला तूफान सा आया, खतरनाक वाला <laughs> पूरा टेंट है ना। हालांकि ये व्यवस्थाएं कई की थी, ये तिर्यक जड़ों की, तिर्यक जड़ों की नहीं मतलब वो रस्सों की व्यवस्था की थी, ठीक है ना, बढ़िया मजबूती भी दी थी, लेकिन वो तो प्रकृति को मंजूर था, तो भाई तूफान के आगे कौन का बस चलता है, ठीक है ना। सारा टेंट धरा से, उसके बाद जबरदस्त वाली बारिश भी हुई, ठीक है ना, तो फिर पूरा मामला चौपट कर दिया, है ना। फिर घर के अंदर ही व्यवस्थाएं, छोटी मोटी व्यवस्थाएं सेट की थी, ठीक। तो <clears throat> वो दिन मैं नहीं भूल सकता यार, है ना। सुनो जरा, देखो तो ये बिल्कुल निचली आधारी पर्व संधियों से वास्तव में जड़ें निकलती हैं और ये चक्र के रूप में निकलती हैं। देखो कई सारी जड़ें हैं ना, चक्र के रूप में जड़ें हैं, है ना, चक्र के रूप में तिरछी जाती हैं, सपोर्ट करती हैं, नीचे जाके मृदा में जाके, और शाखन भी हो जाता है इनमें, और जबरदस्त वाला सपोर्ट देती हैं इस तरह से, है ना, टेंट की तरह। तो इन्हीं को नाम दिया जाता है बच्चों तिर्यक जड़, स्टिल्ट रूट या ब्रेस रूट इनको बोल दिया जाता है। अब स्तंभ मूल भी बोल दिया जाता है, बस अब स्तंभ मूल भी बोल दिया जाता है, ठीक है ना बात। तो ये जड़ें हैं, तो उदाहरण तो मैंने बता ही दिए थे सारे के सारे एग्जाम्पल, मक्का भी, जियामेज, है ना, नाम याद रखना बॉटनिकल नाम सब। सैकरम ऑफिसिनेरम ये गन्ने का नाम है, सोरगम वल्गेयर, पेंडनस स्क्रूपाइन। बोलो सर ये इतने सारे नाम के, ये एक्चुअल में अपन को आगे भी यूज हो जाएंगे, ठीक है ना, इसलिए पहले से ही मैंने ये नाम लिख दिए हैं बॉटनिकल नाम। तो इनको कुछ एक जो नाम मैं लिख रहा हूँ उनको तो कम से कम कवर करते हुए चलो, जो कहीं ना कहीं एनसीईआरटी में अपन को मिलेंगे, आउट ऑफ एनसीईआरटी का लफड़ा नहीं है, ठीक है ना। बाजरे का केस है पॉइंसेटम टाइफॉइडम, ठीक है ना, तो बाजरे में भी ऐसा ही केस बन जाता है। और लैंग्वेज तो आप क्लियर हो ही गई कि ये जड़ें तने की कुछ आधारी निचली पर्व संधियों से निकलती हैं तथा तिरछी होकर मृदा में प्रवेश कर तने को सहारा देती हैं, समझ रहे हो आप? तो ये जड़ें होती हैं, पौधे को मृदा में बांधे रखने में भी सहायक होती हैं। ये मोटी होती हैं जो प्राय चक्र में विन्यसित होती हैं ना, पूरा होल बना है, चक्र सा बना पड़ा है, तो कोई रटने की जरूरत है ही नहीं दूर दूर तक कहीं, ठीक है ना। तो ये तिर्यक जड़ें थी। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाती है बच्चों अधिपादपी जड़, आर्तग्राही या लटकन मूल। अधिपादप, अधि का मतलब होता है ऊपर, तो मतलब पौधे के ऊपर पौधा उग रहा है। अधिपादप क्या होता है, एपीफाइट जानते हो ना, एपीफाइट, एपी, एपी का मतलब होता है ऊपर, एपी का मतलब होता है ऊपर, है ना, किसके ऊपर, फाइट मतलब प्लांट के ऊपर पौधा, है ना, तो दूसरे पौधे के ऊपर पौधा होता है। लेकिन ये केवल पता है, ये अधिपादप जो होते हैं उन पौधों पर केवल वास्तव में आश्रय के लिए रहते हैं, बाकी खाना पीना खुद बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषी होते हैं, ठीक है ना, और जल खनिज लवणों का भी अवशोषण खुद की ही जड़ों से कर लेते हैं, है ना। इनमें कोई इस तरह के अंतरंगी संबंध नहीं होते इनके बीच में, समझ रहा। तो मतलब ऐसा नहीं है कि परजीवी पौधों की जग, जड़ों जैसे बिल्कुल पोषक पौधे के अंदर इनकी जड़ें प्रवेश कर जाएं, ऐसा नहीं होता। केवल ये आश्रय के लिए रहते हैं, शेल्टर के लिए रहते हैं, ठीक है ना बात। केवल और केवल ये एक तरह से स्पेस पैरासाइट बोल सकते हो इनको, है ना, स्पेस पैरासाइट मतलब केवल आश्रय के लिए, केवल जगह इनको चाहिए बस रहने के लिए, वही थोड़ा से हमको जगह दे, कोने में पड़े रहेंगे हम, ठीक है। बड़े बड़े प्लांट्स पे वास्तव में उनकी शाखाओं पर, कोने मतलब कोने में क्या मतलब उनकी शाखाओं पर उपस्थित होते हैं और नीचे लटक, लटकने वाली जड़ें निकलती हैं फिर इनकी, ठीक है ना। आर्तग्राही, इसीलिए इनको दूसरा नाम क्या दिया जा रहा है पता है? दूसरा नाम दिया जा रहा है लटकन मूल, है ना। और आर्तग्राही क्यों बोला उसका अपन मैं अभी डिस्कस कर रहा हूं पॉइंट। तो देखो जरा, एक मस्त वाला एपीफाइट आपको दिखा रखा है, ये कोई प्लांट की ट्रंक है, ठीक है ना। ये जो ब्लैक ब्लैक सी आप देख रहे हो ये प्लांट की किसी की ट्रंक है और इसके ऊपर ये अधिपादप लगा हुआ है, ऑर्किड का प्लांट लगा हुआ है, ठीक है ना। अब ये ऑर्किड के प्लांट में ये वाली जो जड़ें आप देख रहे हो, ठीक है ना, ये लटकने वाली जड़ें हैं, इनमें देखो मूल गोप दिख रही है क्लियर कट, ये ये वाला पार्ट, ये मूल गोप वाला पार्ट है ना, ये शानदार वाला है ना। तो ये शाखा है, शाखाओं के ये शाखा, ये शाखा मान लो जैसे, और ये पौधा है और यहाँ पे ये जड़ें नीचे लटक रही हैं इस तरह से, समझ रहे हो तू, इस तरह से। अब ये क्या करती हैं, ये वातावरणीय जो आर्द्रता है, ठीक है ना, जो वायु में जो जल रहता है, जो नमी बनाता है, ठीक है ना, उस नमी वाले जल को या आर्द्रता वाले जल को ये क्या करती हैं, अवशोषित करती हैं। उनमें खनिज लवण भी आते हैं थोड़े बहुत, तो खनिज लवण भी खींचती हैं। तो इनमें यार ऐसे जड़ें जबरदस्त वाला मामला कर रहा है कि वातावरणीय नमी को भी क्या कर रही है, खींच रही है, उसके जल को भी खींच रही है, ठीक है ना। तो इनका मतलब कोई ना कोई विशेष व्यवस्था तो होनी चाहिए ना इनमें। तो इनमें एक जबरदस्त होता क्या है कि इनकी जड़ जो एपिडर्मिस होती है इनकी जड़ों की, वो एपिडर्मिस मल्टीलेयर्ड हो जाती है, बहुस्तरित हो जाती है। और वो बहुस्तरित जो है उसमें विशेष इस तरह का वो होता है जो आर्तग्राही बन जाती है जड़ें, जिसमें एक विशेष ऊतक होता है वेलामेन टिश्यू, एक आर्तग्राही ऊतक है जिसको हम नाम दे रहे हैं क्या बच्चों, वेलामेन टिश्यू बोलते हैं इसमें, ठीक है ना। वायवीय लटकन मूल अधिपादपों में मिलती हैं, ठीक है ना, सॉरी अधिपादपों में मिलती हैं। अधिपादप दूसरे पौधों पर आश्रय हेतु उगते हैं, इसको कॉमन सेलिंग बोलेंगे अपन, इकोलॉजी में पढ़ेंगे दमदारी से, ठीक है ना। सहभोजिता या कॉमन सेलिंग बोलते हैं, मतलब एक तरह से पॉजिटिव, ठीक है ना, और कौन सा जीरो वाला केस, मतलब पोषक पौधे को इससे कोई फर्क पड़ नहीं रहा, लेकिन इसको भाई क्या मिल गया, आश्रय मिल गया, इसको फायदा हो गया, इसको स्पेस मिल गया, ठीक है ना, शेल्टर मिल गई इसको। क्लियर भाई पॉइंट। तो पॉजिटिव जीरो का केस बन जाता है। ये इंटरेक्शन देखेंगे, पॉपुलेशन इंटरेक्शन में अपन इकोलॉजी में दमदारी से पढ़ेंगे, है ना। ये आर्तग्राही जड़ें होती हैं जो एक विशेष स्पंजी ऊतक, विशेष स्पंजी ऊतक वेलामेन टिश्यू, वेलामेन ऊतक की सहायता से वायुमंडलीय नमी का अवशोषण करती हैं। अब जो ये वेलामेन टिश्यू आपको बताया है, ये वास्तव में क्या है, ये है मल्टीपल लेयर्ड एपिडर्मिस। अच्छा, हिंदी में बोलना है मेरे को तो क्या बोलूं मैं, बहुस्तरित अधिचर्म, बहुस्तरित अधिचर्म, क्लियर है भाई पॉइंट? बहुस्तरित अधिचर्म का उदाहरण है वेलामेंट और ये आर्तग्राही होता है, ये खींचता है वास्तव में उस नमी को, ठीक है ना बात, कोई दिक्कत है? तो अधिपादप की जड़ें होती हैं, कोई दिक्कत? बढ़े आगे। लेकिन इन्हीं अधिपादपों में दूसरे प्रकार की जड़ होती है बच्चों, वो होती है चिपकने वाली जड़ें, जो वास्तव में उसको, ये तो क्या कर रही हैं, ये तो नीचे लटकी पड़ी है, तो ये तो वास्तव में उसको पौधे पर चिपकाने में सहायता तो कर ही नहीं रही, ये तो नीचे लटकी पड़ी थी ये वाली जड़ें। लेकिन कुछ जड़ें क्या होती है, जैसे ये मैं बता रहा हूं, ये तना है किसी पोषक पौधे का, ठीक है ना, यहाँ पे ये वाली जड़ जो है वो तो उसको चिपका रही है इस तरह से, और कुछ जड़ें क्या है नीचे लटकी, तो ये तो लटकन मूल है, और ये जो होती है इनको बोलते हैं क्लिंगिंग roots. क्या बोलते हैं इनको? क्लिंगिंग roots बोलते हैं। देखो जरा, ये अधिपादप किसी पौधे के ऊपर लगा हुआ है ट्रंक, और वास्तव में इसकी जड़ें जो निकल रही हैं वो देखो जबरदस्त तरीके से इसको ये चिपक गई इसी से, है ना, पौधे को इसको बिल्कुल जबरदस्त तरीके से बांध दिया पौधे को, है ना, तो इनको बोलते हैं दीज आर क्लिंगिंग roots. ये भी ऑर्किड में ही है, ये भी अधिपादप का ही उदाहरण बनता है, ऑर्किड वांडा इसके उदाहरण बन जाते हैं जैसे, ठीक है ना, तो ये भी ऑर्किड का ही एग्जाम्पल बन जाता है। तो इसको लेकिन दूसरा क्या नाम दिया जा रहा है, क्लिंगिंग roots. तो इन्हीं में दो तरह की ये roots वास्तव में है, एक चिपकने में मदद करेंगी और दूसरे जल और खनिज लवणों के अवशोषण में वास्तव में क्या करेंगी, मदद करेंगी बच्चों। क्लियर हुई पॉइंट? बढ़े आगे, ठीक है ना। तो अच्छा नेक्स्ट देखो जरा, अगला जो कॉन्सेप्ट बनता है, वाह यार शानदार ट्रांजिशन दिया, रूपांतरित अपस्थानिक जड़ें, वही तो चल रही थी, ठीक है ना। इसमें रूपांतरित अपस्थानिक जड़ों में एक और दूसरे प्रकार की जड़ आई है भाई, चूसकांगी परजीवी जड़ें, चूसकांगी परजीवी जड़ें। अभी मैंने बताया था कि यहां तो केवल इसने आश्रय लिया था अधिपादप ने, तो ये वाली जो कुछ पौधे होते हैं वो परजीवी पौधे होते हैं जो दूसरे पौधों पर परजीवी होते हैं, अब तने पे भी हो सकते हैं, ठीक है ना। पूर्णी पूरी तरह से आश्रित, पूरी तरह से आश्रित का मतलब है, पूरी तरह से आश्रित का मतलब है कि जल के लिए, भोजन के लिए और आश्रय के लिए, अगर इन तीनों मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कोई पौधा दूसरे पौधे पर आश्रित है तो वो पूर्ण परजीवी पौधा होता है। और अगर इनमें से कोई सा भी काम वो खुद से कर लेता है तो आंशिक परजीवी, जैसे भोजन बना लिया खुद ने, अब केवल जल खनिज लवण खींच रहा है, ठीक है ना, या फिर केवल आश्रय ले रहा है, तो ये वास्तव में आंशिक परजीवी पौधे होते हैं, ठीक है ना। तो वो जो परजीवी पौधे होते हैं जिनसे न्यूट्रिशनल वास्तव में एक तरह से अपने पोषण की भी पूर्ति उस पोषक से की जाती है, पोषक पौधे से, ठीक है ना। तो उन परजीवी पौधों में क्या होता है, उनमें विशेष जड़ें बनती हैं जो उनके उस मुख्य पौधे के, जैसे ये मुख्य पौधे का तना है, ठीक है ना, और यहाँ पे यहाँ पे ये कोई परजीवी पौधा है जिसकी जड़ इसमें पेनिट्रेशन करेगी अंदर तक, और जाइलम में, जाइलम तो पहुंच जाएंगी जड़, वहां से जल खींचेंगी, सीधे ही मेन पाइपलाइन में लंगर फंसा दिया जाता है एक तरह से। तो जो मुख्य पौधे का जो पोषक पौधा है उसके मुख्य पाइपलाइन कौन सी है, जल और खनिज लवणों को ले जाने वाली पाइपलाइन कौन सी है, जाइलम, और भोजन को ले जाने वाला पाइपलाइन कौन सा है वास्तव में, वो फ्लोएम। तो सीधे फ्लोएम में और जाइलम में सीधे जड़ों को अंदर पहुंचा दिया जाता है और डायरेक्ट वास्तव में सीधे सप्लाई खींच ली जाती है, मुख्य सप्लाई से ही सीधे खींचा जाता है भोजन को अपने ऊपर। समझ रहे हो तू?
क्लियर वही पॉइंट समझ में आ रही है बात? तो इस तरह के ये एक एक्चुअल में कंडीशन क्या बन जाती है, ये परजीवी पौधों का केस है और ये शानदार सा नजारा आपको परजीवी किस पौधे का पता है। एक पौधे के चारों ओर लिपटी पड़ी है पतली सी पीली पीली सी जो धागे जैसी ये संरचना है, ये होती है अमरबेल, आपने देखी है, ठीक है ना। ये खुद तो अमर हो जाती है किसी पौधे पे, झाड़ियों पे जनरली ये ग्रो कर जाती है, ठीक है ना, और पूरे प्लांट को ही क्या कर लेती है, ढक लेती है, समझ, चारों ओर ऐसा लगा धागा लपेटा रखा है, ठीक है ना, पूरी तरह से पीला पीला वो धागे नुमा। अब इसमें ये खुद भिखारी है पूरी तरह से, समझ रहे हो बात को, इसमें क्लोरोफिल वगैरह और इनका कोई लफड़ा है नहीं, ठीक है ना, पत्ती पत्ती का कोई चक्कर इस तरह का रहता नहीं। और अब पत्ती का नहीं है तो प्रकाश संश्लेषण होगा नहीं, तो भोजन का भी व्यवस्था वहीं से की जाती है और जल और खनिज लवणों को भी मुख्य पौधे से खींचा जाता है, तने पर यह उगती है। तो ये पूर्ण स्तंभ परजीवी होता है जो क्या है, कसकटा, अमरबेल, ठीक है ना बात। और इसी कसकटा का है ना चारों तरफ लपट गई और इसमें अंदर फंसा रखी होंगी जड़ें, जो ये नजारा आपको दिखा दिखा रखा है, इसी का ये पॉइंट है, देखो जरा, इसी का थोड़ा सा एक पार्ट जूम कर रखा है, ठीक है ना। ये अमरबेल का केस बनता है और इसमें यहाँ पे ये इसने अंदर फंसा रखी होगी अपनी जड़, ये चूसकांगी जड़ होती है, जैसे यहाँ पे दिखा रखा है, ये विस्कम का डायग्राम है, ये है ना, ये जो है ये विस्कम का डायग्राम दे रखा है, और अमरवेल का डायग्राम दे रखा है, वो अमरवेल का डायग्राम दे रखा है, वो ये दे रखा है। विस्कम देखो जरा, ये मुख्य पौधे का भाग है जाइलम और फ्लोएम का, उसमें ये विस्कम का प्लांट है यहाँ पे, है ना, इस विस्कम के प्लांट ने हॉस्टोरिया अंदर पहुंचा रखे हैं ये, है ना, सीधे यहाँ से ही सप्लाई को खींचा जा रहा है, समझ रहे हो तो। तो ये बड़ी खतरनाक वाला मामला होता है, चूसकांगी परजीवी पौधे होते हैं, ठीक है ना। चूसकांग होते हैं, परजीवी जंतु भी तो होते हैं, जूलॉजी में भी तो पढ़ते हो आप, ठीक है ना, तो वहां पे भी उनमें चूसकांग का केस बनता है। तो परजीवी पौधों की जड़ें पोषण अवशोषित करने हेतु पोषक पौधे में प्रवेश करती हैं। कसकटा, विस्कम और डेंड्रोफ्थी इनका क्या है एग्जाम्पल। इसमें से कसकटा जो है वो एक पूर्ण स्तंभ परजीवी है। कौन सा है बच्चों? पूर्ण स्तंभ परजीवी है। जबकि ये जो विस्कम वाला केस बन जाता है वो होता है आंशिक स्तंभ परजीवी, आंशिक स्तंभ परजीवी होता है, मतलब ये आंशिक रूप से क्या कर रहा है, एक तरह से मतलब सारे की सारे मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति उस पौधे से नहीं कर रहा, ठीक है ना। ये हरा है पौधा, देख लो जरा, खुद प्रकाश संश्लेषण करना, जल और खनिज लवणों को खींचा जा रहा है इसके द्वारा, ठीक है ना भाई बात। अगला जो पॉइंट बनता है बच्चों वो आपके सामने संश्लेषणकारी जड़ें, प्रकाश संश्लेषी जड़ें। मैंने बताया था अपवाद ही अपवाद है biology में, तो अभी अपन शुरुआत में अपन ने बात की थी कि जड़ों में हरित लवक नहीं होते तो वो प्रकाश संश्लेषण नहीं करती, ठीक है ना बात। लेकिन कुछ पौधों की जड़ें जो होती हैं वो प्रकाश संश्लेषण करती हैं, और ये आप देख पा रहे हो, क्या देख पा रहे हो, ये क्या है, सिंघाड़ा देख रहे हो, ट्रापा, हाँ सिंघाड़ा देखा ना, तो उस सिंघाड़े की ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो, ये हरी हरी ये वाली जड़ें जो हैं ये बिल्कुल ग्रीन है क्योंकि इनमें क्लोरोफिल्स प्रेजेंट है, समझ रहे हो तो। और ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं, लेकिन ये जल निमग्न होती हैं जड़ें, सरफेस मतलब जल की सतह के जस्ट नीचे की तरफ होती हैं, हरी होती हैं, प्रकाश संश्लेषण कर लेती हैं क्योंकि जल की सतह के थोड़ा नीचे तक तो प्रकाश पहुंचता ही है, तो ये प्रकाश अवशोषण करके और प्रकाश संश्लेषण मस्त तरीके से करती हैं, ठीक है ना। और इस तरह से ये वाला मामला, भोजन को पहुंचाया जाता है, वहां स्टोर करवाया जाता है, बनवा दिया जाता है, इसका उधर ऊपर फल बना दिया, पत्तियों के ऊपर का मामला ये देखा है, तो ये हरी पत्ती, ये हरी जड़ें हैं, ये ये प्रकाश संश्लेषण करती हैं, ये, ये जो आप देख रहे हो ढेर सारी है, ये हरी जड़ें हैं, ठीक है ना। तो ये सिंघाड़े का केस ट्रापा, ठीक है ना। और दूसरा जो एग्जाम्पल आपको ये दे रखा है ये वाली, ठीक है ना, इसमें जो जड़ें होती हैं, ये पत्ते किसके ये दिख रहे हैं, और ये ये वाला पार्ट किसका दिख रहा है, ये ये गिलोय है ना, आजकल बड़ा चल रहा है कोरोना में कितना गिलोय का जबरदस्त क्या किया गया, यूज किया गया है अपने द्वारा, ठीक है ना, गिलोय, ठीक है ना, क्योंकि पूरे बाबा रामदेव का नुस्खा था, हाँ, तो गिलोय को ग्वार पाठे वाला पार्ट उसको जूस बना के पी रहे हैं लोग बाग धुआंधार तरीके से, ठीक है ना। तो वो गिलोय की बिल्कुल है ना, ये टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया, कॉर्डी कॉर्डी टर्म है, हार्टनोमा पत्ती है, कार्डियक टर्म किसके लिए आती है, हार्ट के लिए, तो टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया है ना। तो ये गिलोय का उदाहरण दे रखा है। इसकी भी जड़ें जो होती हैं वो हरी प्रकाश संश्लेषी होती हैं, लेकिन ये वायवीय होती हैं, तो जिसको टीनोस्पोरा बोलते हैं वो गिलोय ही है, है ना, बाबा रामदेव वाला मामला, ठीक है ना। तो ये आ गई हरी प्रकाश संश्लेषी जड़ें, पर्णहरित उपस्थित होता है, सिंघाड़ा, ट्रापा, वाटर चेस्टनट, जल निमग्न जड़ें होती हैं इसमें तो, और गिलोय जो टीनोस्पोरा है उसमें वायवीय जड़ें होती हैं, है ना। तो इसमें जो बनेंगी वो वायवीय जड़ें होती हैं। क्लियर है भाई पॉइंट, एनी प्रॉब्लम? बड़े आ गए। तो ये संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण कर लेती हैं ये जड़ें, ठीक है ना। और नेक्स्ट, ओहो उड़ गया, लेकिन नया आया, ठीक है ना। और वो है अधिपर्णी जड़ें, foliar epiphyllous root. Epiphyllous, epi का मतलब होता है बच्चों ऊपर, एपी का मतलब क्या होता है, ऊपर, ठीक है ना, किसके ऊपर, फिलस, फिलस मतलब होता है, फिल मतलब लीफ के लिए टर्म आई है, इसका मतलब पत्ती के ऊपर, पत्ती के ऊपर लगने वाली जड़ें जो होती हैं, जो पत्ती से उत्पन्न होती हैं जो जड़ें, वो फोलियर roots. फोलिया का मतलब भी जो होता है वो क्या होता है, लीफ। शब्दों को पकड़ो, ठीक है ना, फोलिया का मतलब भी लीफ होता है, तो ये फोलियर रूट या एपीफिलस roots, ठीक है ना। और वास्तव में ये जो डायग्राम आप देख रहे हो किसका है, शानदार जानकार उदाहरण है, ब्रायोफिलम पत्थर चट्टा का उदाहरण आप देख पा रहे हो ये, ठीक है ना। तो ये जड़ें पत्ती से उत्पन्न होती हैं तथा कायिक प्रवर्धन दर्शाती हैं। तो पत्ती द्वारा कायिक जनन जिसमें मिलता है वो उदाहरण होता है पत्थर चट्टा, पत्थर को चाटने वाला ब्रायोफिलम, है ना। और बिग्नोनिया भी इसका एक उदाहरण बनता है, ठीक है ना। पत्थर चट्टा क्यों बोला, हाँ, आयुर्वेद में वास्तव में इसका बड़ा यूज है। यहाँ पे वापस जो किडनी स्टोन वगैरह हो जाते हैं, पथरी हो जाती है ना किडनी और इनमें, ठीक है ना, तो पथरी को घोलता है वास्तव में। अगर इसका इस, सुबह सुबह भूखे पेट इसका आयुर्वेद में इसका जूस पिलाते हैं नॉर्मली, पत्तियों को कूट के और इसका जूस, ठीक है ना, मैंने सेवन किया है इसका, ठीक। तो <clears throat> ये वास्तव में पत्थर चटा पत, जो पथरी होती है, ठीक है ना, उसको चाट जाता है, मतलब उसको घोल घोल के यूरिन के थ्रू बाहर करवा देता है, ठीक है ना। तो ये आयुर्वेद में इसका यूज है, इसलिए इसको पत्थर चट्टा नाम देते हैं। ब्रायोफिलम तो ऐसे ही नाम थोड़ी आया, पत्थर चट्टा, पत्थर को चाट जाता है। अब चाटने का मतलब वो वाला सीन नहीं है, ठीक है ना बात, लेकिन क्या है कि अपन जब इसको चाटेंगे, मतलब एक तरह से अपन जब इसका यूज करेंगे तो एक्चुअल में क्या होगा, वो किडनी स्टोन जो होता है वो धीरे धीरे खिर जाता है और यूरिन के थ्रू बाहर निकल जाता है। आयुर्वेद में बहुत जबरदस्त यूज है, ठीक है ना। तो पथरी जिनके है वो घरों में पत्थर चट्टा उगाना चाहिए उनको, ठीक है ना। और इसका सुबह सुबह भूखे पेट इनकी पत्तियों को कूट के डायरेक्ट ही आप यूज कर लोगे ना तो भी अपने आप ही गायब हो जाएगी, फिर बाद में आ, वो करवाते रहना भले आप, ठीक है ना, उसको देखो डॉक्टर से चेक करवा लेना भले, गायब हो जाएगा मामला। इसके बाद में आ जाती है पर्णमूल। अब देखो जरा, ये पत्ती से, पत्ती के ऊपर से जो जड़ें निकलती हैं वो, और यहाँ पे खुद पत्ती ही किसमें कन्वर्ट हो जाती है, मूल में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है ना। वो पर्णमूल, वो लीफ रूट होती है, ये अलग एग्जाम्पल बन जाता है, ठीक है ना। तो साल्विनिया एक पौधा है जो एक जलीय फर्न है। इसमें क्या होता है, तीन तीन पत्तियों का एक झुंड होता है, उनमें से एक पत्ती जो होती है वो क्या किसमें कन्वर्ट हो जाती है, वो जड़ों में कन्वर्ट हो जाती है बैलेंसिंग के लिए, है ना। तो पौधे को संतुलन देने का काम कर जाती है वास्तव में, ठीक। ये पर्ण रूट ज्यादा जरूरी इस तरह का नहीं है, लेकिन साल्विनिया अपन को टेक्सोनॉमी में भी आ जाएगा तो याद रह जाए तो अच्छी बात है, लेकिन ये तो जरूर याद रखना ही रखना है। ये तो ट्रिपल स्टार मार्क है, बोले तो तीन सितारा बिंदु है भाई, ठीक है ना बात, ये तो याद रखना है। इसको याद रखो नहीं रखो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। नेक्स्ट है जन्निक मूल रिप्रोडक्टिव roots. और अपस्थानिक जड़ों में जो मैंने बताया था बड्स डेवलप हो जाती हैं, डहेलिया है ना, एस्पेरेगस, स्वीट पोटैटो, तो वो जन्निक मूल ही थी जिनमें कलिकाएं क्या कर लेती हैं, कायिक प्रवर्धन कर लेती हैं, तो जनन कर लेती हैं जड़ों के माध्यम से, ठीक है ना। तो ये जन्निक मूल है। मांसल संग्राही अपस्थानिक जड़ें, ये कायिक जनन हेतु अपस्थानिक कलिकाएं विकसित करती हैं, ठीक है ना बात। शकरकंद है, डहेलिया है और एस्पेरेगस जिसको शतावर अपन बोलते हैं, ठीक है ना, वो उसके उदाहरण बनते हैं बच्चों। एनी प्रॉब्लम? और ये डायग्राम किसका दे रखा है, ये डायग्राम एक्चुअल में जो दे रखा है वो डहेलिया का डायग्राम बताया था।
गुच्छिका में जड़ों का भी तो उदाहरण आया था, है ना, फैसिकुलेटेड roots का एग्जाम्पल भी यही बना है, ठीक है ना। चलो अब बढ़ते हैं आगे। ओहो शानदार वाला मामला, ठीक है ना। दूसरा आया भाई, नेक्स्ट कंडीशन कौन सी आ जाएगी, देखो जरा, संकुचनशील कॉन्ट्रैक्टाइल root. कॉन्ट्रैक्टाइल root देखो केसर जो होती है ना, केसर का प्लांट, वो केसर के प्लांट में पहले तो कॉर्म होता है, घनकंद, देखेंगे अभी अपन तने का रूपांतरण घनकंद का केस, उसमें भी उदाहरण आएगा ये क्रॉकस का, ठीक है ना। ये केसर का वो देख रहे हो आप फूल मस्त वाला, ठीक है ना। तो ये इसकी स्टाइल स्टिग्मा वाला ये ये वाला पार्ट जो होता है केसर जिनसे डेवलप होती है, ठीक है ना, ये इसका कॉर्म है, ये घनकंद वाला पार्ट है जो उदग्र वृद्धि करता है, और इसमें से जो जड़ें निकलती हैं ये संकुचनशील जड़ें हैं। अब जो ये संग्राही भाग है, समझ रहा तू, ये संग्राही भूमिगत भाग होता है इसका तने का, ठीक है ना। अब ये संग्राही जो तना होता है, जो भूमिगत होता है, वो सरफेस की तरफ जाता है, तो ये जड़ें क्या करती हैं, वापस खींच के इसको नीचे अपनी जगह पे, बोला कहाँ जा रहा भाई, ठीक है ना, इसको वापस नीचे अपनी सही जगह पर पहुंचा देती है। साठ से सत्तर परसेंट तक ये जड़ें संकुचित हो जाती हैं अपनी लंबाई में, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जड़ें संकुचित हो जाती हैं अपनी लंबाई में, और अपने संग्राही तने को अंदर वापस अपनी जगह पे बैठा लेती हैं, समझ रहा तू। तो ये संकुचनशील जड़ें मिलती हैं केसर में, ठीक है ना। तो इसका उदाहरण जो बन जाता है, तो पहले तो लैंग्वेज देख लो, ये भूमिगत जड़ें फूले हुए भूमिगत तने से संलग्न होती हैं, ये भूमिगत संग्राही तने को मृदा में सही गहराई में लाने के लिए संकुचित होती हैं। क्रॉकस का घनकंद, केसर, या फिर इसी को नाम दे रहे हैं सेफ्रॉन। एनी प्रॉब्लम? <clears throat> तो केसर की क्यारी कौन सी जगह, हाँ अपना कश्मीर, हाँ भारत का एक अभिन्न हिस्सा। <clears throat> तो देखो जरा पुस्ता मूल बट्रेस root, इसको याद रख लो तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे मैं बता देता हूँ, इसमें ज्यादा rattafication वाला मामला है नहीं। ये जो बरगद में ही आप देख रहे हो, बरगद में एक मूल तो प्रॉपर root वाला केस था, ठीक है ना, लेकिन उनमें जो नीचे जो आधार वाली जो जड़ें होती हैं वो बिल्कुल अलग अलग दिशाओं में भी फैलती हैं, कई सारी नीचे की जो जड़ें होती हैं, है ना, जो अलग अलग दिशाओं में फैल के वो अतिरिक्त जो सहारा देती है ना पौधे को, उनको नाम दे देते हैं बच्चों पुस्ता मूल या बट्रेस। मतलब एक तरह से सहारे को और पुस्ता कर दिया, पुख्ता कर दिया, पुस्ता तो नहीं है ना, पुख्ता कर दिया, पुख्ता बोलते हैं उसको है, तो पुख्ता कर दिया मतलब मजबूती और दे दी, एक्स्ट्रा मजबूती के लिए वास्तव में बट्रेस root होती है, ठीक है ना। तो फाइकस की जातियां हैं, फाइकस बेंगालेंसिस बरगद का केस है, फाइकस रिलीजियोसा, ठीक है ना, पीपल का केस है, ठीक है ना, गुड़हल भी इसी में आ जाता है फाइकस के केस में। बॉम्बैक्स टर्मिनेलिया, टर्मिनेलिया अर्जुन, अर्जुन वृक्ष इसको बोलते हैं, टर्मिनेलिया अर्जुना, है ना, अर्जुन वृक्ष, तो उसमें भी इस तरह की बड़े बड़े वृक्षों में इस तरह की बट्रेस root मिलती हैं जो अतिरिक्त सहारा देती हैं वास्तव में, ठीक है ना। नीचे आधार पर ये बिखरी पड़ी है ना अलग अलग दिशाओं में, तो ये बट्रेस root का केस बन जाता है भाई। <clears throat> एनी प्रॉब्लम? और इसके बाद में नेक्स्ट देखो जरा root थॉर्न, कई जो जड़ें हैं जैसे पोथोस, मनी प्लांट में एक कुछ विशेष जाति होती है, ठीक है ना, पोथोस कौन सा एक अर्मेनिका, पोथोस अर्मेटस, है ना। तो पोथोस अर्मेटस जो है ना, ये मनी प्लांट तो देखा घरों में लगाते हैं, बे-, बेल सी जो लगती है ना, है ना। इसमें वास्तव में अर्मेटा वाले उसमें क्या होता है, देखो जरा, ये जड़ों वाला पार्ट निकल रहा है, ये पर्वसंधि से ये वाली जड़ों वाला पार्ट निकलता है, है ना, और ये कांटे जैसे दिखाई देने, कांटे जैसे बन जाता है, ठीक। लेकिन ये होता किसके लिए है, सहारे हेतु होता है जनरल। ये फंस जाती है सपोर्ट के साथ, ठीक है ना, और इस तरह से फंस, फंसी हुई कंडीशन में ये ऊपर बढ़ती है, है ना, ऊपर बढ़ाती है उसको, बेल को, बेल के रूप में होता है, क्लाइंबर की फॉर्म है। एकेंथोराइजा भी इसका एक एग्जांपल, राइजा का मतलब वैसे भी रूट का ही केस बनता है, और एकेंथो टर्म जो आई है वो कहीं ना कहीं कांटे से रिलेटेड आई है, ठीक है ना। दूसरा आ जाता है आरोही जड़ें, क्लाइंबिंग roots, ठीक है ना। क्लाइंबिंग roots जो क्लाइंबिंग करने के लिए पौधे को क्लाइंबिंग में या फिर आरोहण में क्या करती हैं, ऊपर चढ़ने में क्या करती हैं, सहारे के साथ ऊपर चढ़ने में मदद करती हैं, वो आरोही जड़ें होती हैं, ठीक है ना। पान, पान की बेल देखिए, पान तो पान का पत्ता है, वापस हार्ट शेप कंडीशन, पान का पत्ता, ठीक है ना। और ये इसकी जड़ें आप देख पा रहे हो, ये वाली जो जड़ें है ना, तो ये इसको आरोहण में क्या कर रही है, मदद कर रही है, क्लियर कट दिखाई दे रही है जड़ें, देखो आरोहण में मदद करती हैं, तो ये क्लाइंबिंग roots होती हैं। ऐसे ही टेकोमा का केस बन जाता है। इसके अलावा काली मिर्च की भी बेल होती है, उसमें भी ब्लैक पेपर का जो केस बनता है, ठीक है ना, उसमें भी है। मनी प्लांट, वापस मनी प्लांट में भी इस तरह का नजारा होता है, कई मनी प्लांट्स का केस इस तरह का होता है, ठीक है ना। अरमेटस में इस तरह के कांटे जैसी बन जाती हैं वो जड़ें, ठीक है। तो ये एक सिंपल सा एक एग्जाम्पल आ गया है, लेकिन इसको याद रखना है आपको, ठीक है ना, ये याद रख दो तो ज्यादा बढ़िया है, ठीक। तो ये मनी प्लांट, पान, बीटल जिसको बोलते हैं, काली मिर्च, पाइपर नाइग्रम इसको बोलते हैं, इसका नाम याद रखना है, आगे अपन यूज करेंगे इसको, ठीक है ना बात। ये सेम ऐसे ही, अच्छा पता है ये जैसे अब इस, ये कॉन्सेप्ट इनमें, इनमें आ गया इन दोनों एग्जांपल्स में, जैसे ये कॉन्सेप्ट आया तो एक और कॉन्सेप्ट इसमें ट्वेल्थ क्लास के चैप्टर्स में अपन देखेंगे, एक और कॉन्सेप्ट लगता है, ठीक है ना। तो रिलेटेड ही होते हैं वो प्लांट वास्तव में, ठीक। Any problem? So thanks to you and dare to dream. सपने देखना अपना अधिकार है, लेकिन अधिकार ठीक है, उनके साथ कुछ कर्तव्य जुड़े रहते हैं अपने अधिकारों के साथ। अगर वो कर्तव्य आपने दमदारी से निभाए तो आपको पूरा अधिकार भी है, और अधिकार वहां तक होता है कि आप अपने उन सपनों के, जो भी आपने सपने सजोए हैं, उनको मेहनत के जरिए भगवान से छीन के भी ला, ला सकते हो। समझ रहे हो आपको? इन लकीरों के सहारे नहीं, अपनी मेहनत के दम पे वास्तव में बिना हाथ वालों के भी, वास्तव में जिनके लकीरें नहीं होती, बिना हाथ, हाथ ही नहीं है जिनके, उनका भी भाग्य होता है, ठीक है ना। लेकिन आपको ढेर सारे एग्जाम्पल्स ऐसे, अ, देखने को मिलते हैं, ठीक है ना, अपनी ही सोसाइटी में जिन्होंने दुनिया बदली है, ठीक है ना, अपना भाग्य उन्होंने खुद अपनी मेहनत से बनाया है, ठीक। तो अपने मेहनत से ही अपने सपनों को सजो भी और उनको जीतना भी है, ठीक है ना, उनको वास्तव में पूरा करना भी है, ठीक है ना बात। So wish you all the very best और इस नई साल पर आपको ढेरों शुभकामनाएं और आप मस्त वाले डॉक्टर बनोगे, ये पूरी टीम neet vision की तरफ से आपको शुभकामनाएं हैं, ठीक है ना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।